नमस्ते, सॉरी फिर से कट हुआ था, नेटवर्क कट हुआ था। हम देख रहे काल, तत्र संवत्स काल परीक्षा चल रही है, सूत्र क्रमांक 125। कालः पुनः संवत्सरः आतुरावस्था च, तत्र संवत्सरो द्विधा त्रिधा षोडा द्वादशधा भूया च अपि अतः प्रविभज्यते तत्कार्य सम-, अभि, अभिसमीक्ष। मतलब काल जो है वो दो प्रकार का है, एक तो, अ, उत्तरायण और दक्षिणायन। त्रिधा ये, अ, ऋतु सॉरी, अ, अयन के ऊपर है। फिर है षोढ़ा, ऋतु के अनुसार षोड़, षोड़श प्रकार का है। सॉरी त्रिधा कितने प्रकार का है? वायु, उष्ण, वर्षा और शीत, इन गुणों से त्रिधा प्रकार का है। षोढ़ा ऋतु के अनुसार है, द्वादशधा बारह मास के अनुसार है, और इसने भी सारे बाकी के भी प्रकार उस कार्य के अनुसार हम उसके प्रकार कर सकते हैं। अत्र खलु तावत् षोढ़ा प्रविभज्य कार्यमुपदेक्ष्यते हेमंतो ग्रीष्मो वर्षः च इति शीत उष्ण वर्ष लक्षणाः त्रया ऋतवः भवन्ति। अब जो सोलह, सोलह प्रकार का, छह प्रकार का जो षोढ़ा मतलब छह प्रकार का जो उसका विभाजन किया है उसका वर्णन हम करते हैं। हेमंत, ग्रीष्म और वर्षा ये क्रमशः शीत, उष्ण और वर्षा लक्षण से ऋतु उत्पन्न होते हैं। मतलब हेमंत ये शीत गुण का है, ग्रीष्म ये उष्ण गुण का है और वर्षा ये वर्षा लक्षण का है। तेषाम अंतरेषु इतरे साधारण लक्षणाः त्रयः ऋतवः। उसके बीच में जो बाकी के ऋतु आते हैं वो साधारण लक्षण के तीन तीन ऋतु होते हैं। वो है प्रावृट, शरद और वसंत। प्रावृट इति प्रथमा प्रवृष्टा कालः। प्रावृट मतलब प्रथम प्रवृष्ट काल, वृष्टि का प्रथम काल ये प्रावृट है। तस्य अनुबंधो ही वर्षा, उसका अनुबंध ये वर्षा ऋतु है। एवं एते संशोधनम अधिकृत्य षट् प्रविभज्यते ऋतवः। संशोधन के अधिकरण से इस छह प्रकार से ऋतुओं के अनुसार काल का विभाजन किया है। तत्र साधारण लक्षणेषु ऋतुषु वमनादीनां प्रवृत्तिर्विधीयते, निवृत्ति इतरेषु, इतर, इतरेषु। साधारण लक्षणों में साधारण लक्षण के ऋतु, ऋतु जो है मतलब प्रावृत, शरद और वसंत, इनमें वमनादि की प्रवृत्ति है, मतलब वमनादि क्रमशः शोधन उनमें करना चाहिए। प्रावृत में बस्ती, शरद में विरेचन और वसंत में वमन, ये क्रमशः करने चाहिए। निवृत्ति इतरेषु, इतर ऋतुओं में इसकी निवृत्ति है, क्योंकि साधारण लक्षणा ही मंद शीत उष्ण वर्षत्वात् सुखतमाश्च भवन्ति अविकल्पकाः शरीर औषधानाम। जो साधारण लक्षण के ऋतु है इनमें मंद शीत उष्ण वर्षा, तीन ही जो शीत उष्ण वर्षा है ये मंद गुण के होते हैं, वो ऋतु सुखकर होते हैं और इसलिए शरीर और औषध के कोई भी उपद्रव उत्पन्न नहीं होते। इतरे, इतर ऋतुओं में मतलब हेमंत, ग्रीष्म और वर्षा में पुनः अत्यर्थ शीत उष्ण वर्षत्वात्, क्रमशः शीत उष्ण और वर्षा अत्यंत होते हैं, इसे दुखतमाश्च, इसलिए शोधन करने से दुख उत्पन्न होता है और शरीर औषधानाम विकल्पकाश्च, शरीर और औषधों के उपद्रव उत्पन्न होते हैं। अब ये जो तीन ऋतु है इसमें शोधन क्यों करना नहीं चाहिए, इसका वर्णन कर रहे हैं। तत्र हेमंते ही अतिमात्र शीत उपहतत्वात् शरीरम असुखोपपन्नम भवति अतिशीतवाताध्मात अतिदारुणीभूतम अवबद्ध दोषम च। हेमंत ऋतु ये अत्यंत शीत होने से शरीर को उपघात करता है, शरीर को असुखोपपन्नम मतलब दुख देता है। अतिशीत अतिवात अतिशीतवात और अधमात से अतिदारुणीभूतम मतलब अत्यंत दारुण ऐसा वायु होने से शरीर में अवबद्ध दोष, दोष अंदर अवरुद्ध हो जाते हैं। इसलिए अगर ऐसी अवस्था में भेषजम पुनः संशोधनार्थम, शोधन के जो औषध है वो उष्ण स्वभाव के होते हैं। भेषजम संशोधनार्थम उष्ण स्वभावम, ये क्या करते हैं, अतिशीत उपहतत्वात् मंद वीरत्व आपदते। शरीर अतिशीत गुण से उपहत है, ऐसे शरीर में शीत गुण से उपहत शरीर में उष्ण गुण के अगर औषध दिए हमने तो उनका वीर्य शक्ति ये मंद हो जाती है। तस्मात् तयोः संयोगे संशोधनम अयोगाय उपपद्यते शरीरम अपि च वातोपद्रवाय। मतलब हेमंत ऋतु में अगर ऐसे शीत उपहत शरीर में उष्ण गुण का अगर औषध दिया तो उनके संयोग से शोधन का अयोग होता है और शरीर में वायु के उपद्रव उत्पन्न हो जाते हैं। इसलिए हेमंत ऋतु में किसी भी प्रकार का शोधन प्रायः नहीं देना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु में ग्रीष्मे पुनः वृष उष्ण उपतत्वात् शरीरम असुखोपपन्नम भवति उष्णवातातप आध्मातम अतिशिथिलम अत्यर्थ प्रविलीनम दोषम। ग्रीष्म ऋतु में उष्ण गुण का उपहत शरीर उपहत होने से शरीर में उष्ण गुण बढ़ने से सुख उत्पन्न नहीं होता, दुख होता है शरीर में। दुख मतलब अवस्था उसकी सुखकारक नहीं होती, कुछ ना कुछ विकृतियां होती है। भवती उष्ण, उस ऋतु में उष्णवात आतप अधमात अतिशिथिलम और उसके कारण अतिशिथिलम और अत्यंत प्रविलीन ऐसे दोष होते हैं। ऐसे अवस्था में भेषजम पुनः संशोधनार्थम उष्ण स्वभावम, उष्ण स्वभाव के शोधन के लिए अगर भेषज इस अवस्था में दिए तो उष्णानुगमना दोनों उष्ण होने से तीक्ष्ण तरत्व आपदते, दोनों तीक्ष्ण हो जाते हैं। और तस्मात् तयोः संयोगे संशोधनम अतियोगाय उपपद्यते शरीरम अपि पिपासा उपद्रवाय। और ऐसे उष्ण से उपहत शरीर में उष्ण गुण के भेषज देने से शोधन का अतियोग होता है और पिपासा रूपी उपद्रव निर्माण होता है। वर्षासु तु मेघ जलावतते मेघ और जल से आकाश अवतत होता है। गूढ़ चंद्र अर्क चंद्र नक्षत्र ता, चंद्र तारे, सूर्य चंद्र और तारका गूढ़ मतलब दिखाई नहीं देते। धारा कुले वियति, धारा गिरती रहती है, उससे वियति भूमौ, आकाश में धारा पर गिरती रहती है और उससे भूमौ पंक जल पटल संवृतायाम, भूमि पे कीचड़ का जल का पटल होता है, उसके कारण अत्यर्थ उपक्लिन्न शरीर, शरीर भी क्लिन्न होता है। ऐसे भूतेषु विहतसु भावेषु केवलेषु औषध ग्रामेषु, सभी प्रकार का औषध ग्राम भी तोय तोयद अनुगतम मारुत संसर्गात गुरु प्रवृत्तानि, सभी औषध ग्राम भी तोय जल, तोयद मतलब बादल इनके आने से और मारुत के संसर्ग से गुरु गुण के उक्त होते हैं और इससे वमनादिनी भवंती, गुरु प्रवृत्तानि वमनादिनी भवंती। ऐसी अवस्था में अगर हम देंगे तो अत्यंत कठिनाई से वमनादि की प्रवृत्ति होती है। और गुरु समुत्थानानि च शरीराणि, और शरीर में गुरु हेतु से उत्पन्न होने वाले व्यापद उत्पन्न होते हैं। तस्मात् वमनादीनाम निवृत्तिर्विधीयते वर्षांतेषु ऋतुषु, इसलिए वर्षांतेषु ऋतुषु वमनादि की निवृत्ति बताई है। न चे न चेत आत्येकम कर्म, किंतु आत्येक अवस्था अगर उत्पन्न हो गई तो आप इन ऋतुओं में भी वमन आदि कर्म कर सकते हैं। पर वो करने के लिए क्या करना है? आत्येके पुनः, ये बहुत महत्व का विषय है। आत्येक अवस्था में कर्मणि कामम ऋतुम विकल्प्य, क्या कर्म करना है उसके अनुसार जो कर्म करना है उसका जो ऋतु है, मतलब वमन कर्म करना है तो वसंत का, बस्ती देने हैं तो प्रावृत का, विरेचन करना है तो शरद के अनुसार कृत्रिम गुणोपादान, वो ऋतु के गुण कृत्रिम गुण उपादान, ऐसे घर में रहो कि जहां पे उस गुण के ऋतु के गुण उत्पन्न किए हैं। यथा ऋतु गुण विपरीतन, और ऋतु के गुण के विपरीत भेषजम संयोग संस्कार प्रमाण विकल्पेन, उस ऋतु जो उत्पन्न है, जो या जिसके कृत्रिम ऋतु उत्पन्न किया है, उस ऋतु के विपरीत गुण के औषध उनका संयोग संस्कार प्रमाण आदि भेद से विचार करके प्रमाण वीर्य समम कृत्वा, प्रमाण और वीर्य का विचार करके फिर तथा प्रयोजयेत उत्तमेन यत्नेन अवहितः। अवहित मतलब एक चित्त होके प्रयत्न करके औषध देना चाहिए आत्ययिक अवस्था में। तो आत्ययिक अवस्था में वमन विरेचन कैसे करना है उसका मार्गदर्शन इस सूत्र में किया गया है। अब काल का दूसरा जो विषय है आतुरावस्था। एक काल देखा नित्य, अब आतुरावस्था देख रहे हैं। आतुरावस्थासु अपि तो कार्याकार्यम प्रति कालाकाल संज्ञा, कार्य और अकार्य से मतलब किन से का, इसको काल और अकाल संज्ञा मिल जाती है। मतलब जिस कार्य काल में काम करना है वो उसकी काल संज्ञा है, और जिस काल में वो कार्य नहीं करना है आतुर में, उसका वो अकाल है। तद यथा अस्याम अवस्थायाम अस्य भेषजस्य अस्य कालः, मतलब इस अवस्था में इस औषध का ये काल है।
कालः पुनः अन्यस्यति, और दूसरे काल में दूसरे औषध का काल है। एतदपि ही भवति अवस्था विशेष, ये अवस्था विशेष समझना है। तस्मात् आतुरावस्थासु अपि ही काला काल संज्ञा, इसलिए आतुरावस्था को भी काल और अकाल संज्ञा प्राप्त होती है। तस्य परीक्षा, उसकी परीक्षा कैसे करनी है? तो मुहुर्मुहु आतुरस्य सर्वावस्था विशेषावेक्षणम, धीरे धीरे आतुर की सभी अवस्थाओं का आप परीक्षण करके यथावत उस अवस्था के अनुसार भेषज प्रयोगार्थम औषध का प्रयोग करना चाहिए। नहीं अतिपतित कालम अप्राप्त कालम वा भेषजम उपयुज्यमानम यौगिकम भवति। कोई भी औषध अगर उस अवस्था के बाद दिया गया, अतीत काल मतलब भेषज की अवस्था का काल है और वो काल उलट जाने के बाद आपने चिकित्सा की तो भी वो यौगिक नहीं होता, मतलब वो कोई उपयोगी नहीं है। और काल आने से पहले ही, चिकित्सा का काल आने से पहले ही अगर आपने चिकित्सा, अगर आपने उसका औषध दिया तो तो भी वो उसको यौगिक नहीं होता। इन तीनों ऋतु में शोधन और पंचकर्म करना नहीं है, उसका विवेचन किया है कि हेमंत ऋतु में अगर आपने दिया तो हेमंत ऋतु ये शीत गुण से उपहत शरीर है, उसमें उष्ण गुण का द्रव्य देने से वो पंचकर्म का अयोग होता है। ग्रीष्म ऋतु ये उष्ण गुण से शरीर उपहत है, उसमें उष्ण गुण का आपने द्रव्य दिया शोधन का, तो उनका बल बढ़ के तीक्ष्णत्व आके शोधन का अतियोग होता है। अगर वर्षा ऋतु में दिया तो द्रव्य और शरीर दोनों उपक्लिन्न होने से वो अनेक अनेक प्रकार के उपद्रव निर्माण कर देता है, इसलिए वर्षा में भी शोधन करना नहीं है। पर अत्यधिक अवस्था में अगर आपको करना है तो आप कृत्रिम गुण उपादान करके उसके विपरीत औषध दे के आप कर सकते हो। ये वर्णन अभी किया, सूत्र में किया। अब आगे अवकाल प्रयोग देख रहे, इसलिए अतीत अतीत काल और अप्राप्त काल में औषध कभी देना नहीं चाहिए, क्योंकि वो यौगिक नहीं होता। कालो ही भैषज्य प्रयोग पर्याप्तिम अभिनिर्वर्तयति। काल है का, योग्य काल में ही औषध का प्रयोग देने से सिद्धि प्राप्त होती है। इसके बाद में काल परीक्षा खत्म हुई। अब अगला दशविध परीक्षा से नौवा परीक्षा है, वो है प्रवृत्ति। प्रवृत्तिस्तु प्रतिकर्म समारंभ। प्रतिकर्म मतलब चिकित्सा, चिकित्सा को शुरू करना यही प्रवृत्ति है। तस्य लक्षणम, उसका लक्षण क्या है? तो भिषक औषध आतुर परिचारकाणाम क्रिया समायोगः। चिकित्सा करने के लिए वैद्य, आतुर, औषध और परिचारक इनका समान योग, समयोग होना यही प्रवृत्ति है। दसवां परीक्षा, दसवीं जो परीक्षा है वो है उपाय। उपायः पुनः भिषगादीनां सौष्ठवम अभिविधानम च सम्यक। भिषगादि जो चार भाव है, चार पाद है, उनका सौष्ठव होना और अभिविधान मतलब उनके गुण उत्पन्न होना, ये उपाय है। तस्य लक्षणम भिषगादीनां यथोक्त गुण संपद, जो चतुष्पादों के गुण बताए हैं, भिषक द्रव्याणुपसदा रोगी पाद चतुष्टयम चिकित्सित निर्दिष्टम प्रत्येकम तत् चतुर्गुणम। फिर दक्ष शास्त्रार्थो दुष्टकर्म शुचिर्भिषक आदि जो प्रत्येक के गुण बताए हैं, चरक में भी सूत्र स्थान के नौवे अध्याय में ये बताए हैं, खुड्डा चतुष्पाद अध्याय में, वो गुण से वो युक्त होना। देश काल प्रमाण सात्म्य क्रियादिभिश्च, देश काल प्रमाण सात्म्य आदि क्रिया सिद्धि कारण ही, ये सिद्धि के कारण होते हैं। सम्यक उपादितस्य औषधस्य अवचारणम, और सम्यक जो औषध है उसका अवचारण करना चतुष्पादों के द्वारा, योग्य गुणों से उत्पन्न होकर चतुष्पाद के द्वारा या औषध देना, इसको ही उपाय कहा जाता है। एवं एते, इस प्रकार से देखिए कितना विस्तार से वर्णन किया है। एवं एते दश परीक्ष विशेषाः पृथक पृथक परीक्षितव्या भवन्ति। इस प्रकार से कारण करण कार्योनि कार्यफल देश अनुबंध काल प्रवृत्ति और उपाय, इनका सविस्तर वर्णन किया। परीक्षा यातु, इन परीक्षा का खलु प्रयोजनम प्रतिपत्ति ज्ञानम। प्रतिपत्ति का अर्थ है कर्तव्य, क्या कर्तव्य करना है और क्या नहीं करना है, इसको प्रतिपत्ति कहते हैं। प्रतिपत्तव्य, इसकी टीका है प्रतिपत्तव्य इति अनुष्ठा अनुष्ठानम, मतलब क्या करना है। तो परीक्षा यातु खलु प्रयोजनम प्रतिपत्ति ज्ञानम, प्रतिपत्ति ज्ञान के लिए इस दस परीक्षाओं का वर्णन करना चाहिए। प्रतिपत्तिर्नाम यो विकारो यथा प्रतिपत्तव्यः व्यस्तस्य तथा अनुष्ठा अनुष्ठान ज्ञानम। प्रतिपत्ति नाम, प्रतिपत्ति किसको कहेंगे कि जो विकार में जो अनुष्ठान करना है उसका ज्ञान, यही प्रतिपत्ति ज्ञान है। इस प्रतिपत्ति के ज्ञान के लिए दशविध परीक्षा का वर्णन किया है। आगे कहते हैं यत्र तु खलु वमनादीनां प्रवृत्ति यत्र च निवृत्ति तद व्यासतः सिद्धिषु उत्तरे उपदेक्षामः। कौन से कौन से अवस्था में वमनादि की प्रवृत्ति मतलब वमनादि देने हैं और कौन से कौन से अवस्था में वमनादि कर्म नहीं करने हैं, इसका सभी विस्तार से वर्णन सिद्धि स्थान में उत्तर काल में किया जाएगा। प्रवृत्ति निवृत्ति लक्षण संयोगे तो गुरु लाघवम संप्रधार्य सम्यक अध्यवसेत अन्यतर निष्ठायाम। अगर प्रवृत्ति और निवृत्ति के लक्षण का संयोग होगा तो गुरु लाघव का मतलब कौन सा लक्षण गुरु है मतलब बड़ा है, कौन सा लक्षण लघु मतलब हीन बल का है, इसका विचार करके फिर निश्चय करके आप तय कीजिए कि वमन आदि कर्म करने हैं या नहीं करने हैं। संति ही व्याधयः शास्त्रेषु उत्सर्ग अपवादैः उपक्रमम प्रतिनिर्दिष्टः। मतलब इसका पहले शब्दशः अर्थ बताता हूं कि ऐसे भी व्याधि व्याधि में शास्त्र के बाहर जाके विचार करना पड़ता है। शास्त्रेषु उत्सर्ग अपवाद ही, अपवाद का भी विचार करना पड़ता है और फिर चिकित्सा करनी पड़ती है। मतलब अगर आपको आपको उदाहरण मात्र बताता हूं कि रुद्रोग, छर्दी और गुल्म में वमन करने के लिए नहीं कहा गया है, वो अवाम्य कहे हैं। सिद्धि स्थान में अवाम्य मतलब जिनको वमन नहीं देना है उनकी जो यादी दी है उसमें छर्दी, रुद्रोग और गुल्म बताए हैं। पर छर्दी रुद्रोग और गुल्म के चिकित्सा अध्याय में वमन की अवस्था बताई है। कुष्ठ रोग ये बस्ती के लिए अयोग है, अयोग्य है, मतलब कुष्ठी रोगी में बस्ती नहीं देनी चाहिए, इसका वर्णन सिद्धि स्थान में किया है। पर चिकित्सा स्थान में कुष्ठ की चिकित्सा में बस्ती के योग दिए हैं। मतलब अगर वो अवस्था जिस जिस व्याधि में जो कर्म करना योग्य नहीं है, अगर उस व्याधि में भी वो कर्म करने की अवस्था आती है तो आपको कर्म करना पड़ेगा। मतलब रुद्रोग और गुल्म में वमन प्रायः नहीं देना चाहिए, पर वमन देने की अवस्था अगर उन व्याधियों में आ गई, श्लेष्मा का उत्क्लेश आ गया और उल्लास आ गया, तो आपको वमन वहां पे विचार करके देना पड़ता है। कुष्ठ जैसे व्याधि में बस्ती देने की अवस्था नहीं है, मतलब बस्ती नहीं देना है, निर्दिष्ट नहीं है, पर अगर बस्ती देने की जो अवस्था है वो अगर कुष्ठ में उत्पन्न हो गई तो आपको बस्ती देना, बस्ती देनी पड़ेगी। इसलिए तस्मात् गुरु लाघवम संप्रवधार्य सम्यक अध्यवसित इति उक्तम। इसलिए गुरु लाघव का विचार करके सम्यक निश्चय करना चाहिए कि मुझे कौन सी चिकित्सा करनी है, कौन सी नहीं करनी है। अब इसके आगे, इसके आगे का जो अध्ययन है ये हम कल करेंगे। यहाँ पे दशविध परीक्षा और जो नव का प्रश्न थे उसमें से सात प्रश्नों का उत्तर दिया, बाकी के जो भाव है वो हम कल के व्याख्यान में लेंगे। और फिर अगले के मतलब कल के व्याख्यान आखिरी आखिरी होगा रोगभिषग्जितीय अध्याय का, फिर उसके बाद में हम तय करेंगे कि अगला स्थान कौन सा लेंगे। तो आज हम यही रुकेंगे। आज तीन भागों में, क्योंकि बीच नेटवर्क का प्रॉब्लम आने से तीन भागों में ये अध्ययन हुआ है, तो हम ही आज रुकते हैं। नमो नमः। कल सुबह ग्यारह बजे फिर अगला विषय लेके आपके सामने फिर उपस्थित रहेंगे। नमस्ते। नमस्कार। ब्रह्मदक्षाश्वदेवेश भरद्वाज पुनर्वसु हुताशवेश चरक प्रभृतिभ्यो नमो नमः। आज हम जन रोगभिषग्जितीय नाम का Charak Samhita का विमान स्थान का आठवां अध्याय है, उसका आखिरी भाग हम देखने वाले हैं। गत सात दिन से हम ये अध्याय पढ़ रहे हैं और आज उसका आखिरी जो अधिकरण है उसकी शुरुआत होने वाली है। अब सूत्र नंबर 135, सूत्र 135, यहां से हम शुरू करेंगे। जो नव प्रश्न पूछे गए थे उसमें जो आखिरी प्रश्न था कि यानी तु खलु वमनादिषु भेषज द्रव्याणि उपयोगम गच्छन्ति तानि अनुव्याख्यास्यामः। जो वमनादि जो भेषज द्रव्य है उनका उपयोग किस प्रकार से किया जाता है वो हमें बताइए। ऐसा जो नौवां प्रश्न पूछा गया था उसका उत्तर अब विस्तार से आत्रेय जी दे रहे हैं।
सबसे पहले वमन द्रव्यों का कर्म जो वर्णन है उसका यहाँ पे सूत्र 135 में किया है। तद यथा फलजीमूतक इक्ष्वाकु धामार्गव कुटज कृतवेदन फलानी, ये एक योग। फलजीमूतक इक्ष्वाकु धामार्गव पत्र पुष्पाणि, ये दूसरा योग। आरगवद वृक्षक मदन स्वादुकंटक, स्वादुकंटक मतलब गोक्षुर, पाठा पाटला शारंगेष्टा मुरुवा सप्तपर्ण नक्तमाल पिचुमर्द पटोल सुशवी गुडूची चित्रक सोमवल्क शतावरी द्वीपी शिगुरुमूल, इनका कषाय, ये तीसरा कल्प। मधुक मधुक, पहला मधुक ह्रस्व है तो ये ज्येष्ठ मध मतलब यष्टि मधु है, और दूसरा मधुक धू दीर्घ है तो ये मोह वृक्ष है। मधुक मधुक कोविदार करबुदार नीप विदुल बिंबी क्षणपुष्पी सदापुष्पी प्रत्यक पुष्पी कषाय, इनका कषाय चौथा योग है। एला हरेणु प्रियंगु पृथ्वी का कुस्तुम्ब्रु तगर नलद रिबेर तालीश उशीर कषाय, ये पांचवा कल्प है। इक्षुकांडेक्षु वालिका दर्भपोटगल कालंकृत कषाये छठा कल्प है। सुमनसा सुमना सौमनस्यायनी हरिद्रा दारुहरिद्रा वृश्चिर पुनर्नवा महासहा क्षुद्रसहा कषायैश्च, ये सातवां कषाय है, सातवां कल्प है। शालमली शालमलिक भद्रपर्णे एला पर्ण्यु पर्णिः उपोदिका उद्दालक धन्वन राजादन उपचित्रा गोपी शृंगाटिका कषायैश्च, ये आठवां कल्प है। पिप्पली पिप्पली मूल चौव्यचित्रक श्रृंगवेर सरशव फाणित क्षीर क्षार लवणोदकैः, ये नौवा कल्प है। ऐसे आठ नौ कल्प यहाँ पे अलग अलग बताए हैं। अब ये सारे कल्प किस प्रकार से करने हैं, तो यथालाभम, इसमें से जो प्राप्त होगा उसका समावेश करके, यथा इष्टम, यथा इष्ट की टीका है, जो दोष के, जो दोष विकृत है उस दोष के तरतमत्व से, दोष के स्वतंत्र परतंत्र से, दोष के गुणों से, अंशांश कल्पना के अनुसार आपको इसका प्रयोजन करना है, फिर उसके द्रव्यों का सिलेक्शन करना है, इसको कहते हैं यथा इष्टम। वा अपि उपसंस्कृत्य, फिर उसके ऊपर संस्कार करके, मतलब उनमें अग्नि का प्रयोग, अग्नि वगैरह बाकी का क्रिया संस्करण करके उसकी वर्ती क्रिया, चूर्ण अवलेह स्नेह कषा, यहाँ पे वर्ती ये शब्द वर्तीवत बनाना है जो मुख से सेवन करने के लिए बताए, क्योंकि वमन के कल्प है ये, गुदवर्ती का वर्णन यहाँ पे नहीं है। तो वर्ती क्रिया, चूर्ण अवलेह स्नेह कषाय मांसरस यवागु यूष कांबलिक क्षीर उपधेयान मोदकान अन्यांश्च भक्षान भक्ष्य प्रकारान विविधान अनुविधाय यथार्हम वमनार्हाय दद्यात विधिवत वमनम। तो ये जो सारे द्रव्य है, इन द्रव्यों के सारे नाम, मतलब अगर किसी द्रव्य का अगर आपको नाम पता नहीं है तो टीकाकारों की मदद लीजिए। टीकाकारों ने यहाँ पे सारे जो जो द्रव्य अलग दिखाई देते हैं उनका उनकी व्याख्या की है, तो वह मूल सा मूलतः टीका से देखिए, क्योंकि ये हमारे अधिकरण का अभी विषय नहीं है। उनकी मूलतः टीका में देखिए, टीका में नहीं मिला तो फिर किसी द्रव्य गुण की किताब में उसका उत्तर जरूर मिलेगा। तो ये सारे द्रव्य यथालाभ यथा इष्ट प्राप्त करके फिर उनको ऊपर उनके ऊपर संस्कार करके वर्ती क्रिया चूर्ण अवलेह स्नेह कषाय मांसरस यवागु कांबलिका क्षीर उपधेय वगैरह या मोदक जैसे और कोई भक्ष्य प्रकार करके उनको सेवन करके यथार्हम जिसको जो कल्पना दे सकते हैं देनी चाहिए, उस कल्पना के अनुसार वमनार्हाय जो वमन के योग्य है ऐसे व्यक्ति को विधिवत वमनम दद्यात, विधि पूर्वक वमन देना चाहिए। इति कल्प संग्रह वमन द्रव्याणाम। यहाँ पे ऐसा वमन द्रव्यों का कल्प संग्रह संक्षेप में बताया। कल्पमेषाम विस्तारेण उत्तर कालम उपदेक्षामः, इसका पुनरा कल्पस्थान में इसका विस्तार से हम आगे वर्णन करेंगे। यहाँ पे जो वर्गीकरण किया गया है वो प्राय समान गुणता, मतलब जिन द्रव्यों के गुण समान है ऐसे गुणों से अलग अलग कल्प यहाँ पे वर्णन किए, ऐसे चक्रपाणि कहते हैं। अब सूत्र 136 विरेचन द्रव्यों का वर्णन है। विरेचन द्रव्याणि तु श्यामाक त्रिवृ चतुरंगुल तिलवक महावृक्ष सप्तला शंखिनी दंती द्रवंती नाम, इन सभी द्रव्यों का क्षीर मूल त्वक पत्र पुष्प फलानि यथा योगम तैः तैः क्षीर मूल त्वक पत्र पुष्प फलैः विक्लिता अविक्लितैः। यहाँ शब्द है विकलित और अविकलित। विकलित का अर्थ है संयोग से और अविकलित का अर्थ है केवल प्रयोग से। मतलब श्यामा के क्षीर मूल त्वक पुत्र पत्र पुष्प फल या त्रिवृ चतुरंगुल तिलवक महावृक्ष सप्तला शंखिनी दंती द्रवंती, इनके जो जो उपयुक्तांग है वमन के लिए, दंती द्रवंती का मूल है, महावृक्ष का क्षीर है, तिलवक का फल है, चतुरंगुल का फल है, इस प्रकार से जितने जो जो जिनके अवयव है उनके अवयव से क्षीर मूल त्वक पुत्र पुष्प फल, इनमें से जो यथा योग्य है, जिस रुग्ण में जिसका प्रयोग करना चाहिए उसके अनुसार उनका विकलित मतलब संयोग करके, मतलब दो तीन द्रव्यों के संयोग करके, या फिर अकेले श्यामा, अकेला त्रिवृत, अकेला तिलवक, अकेला महावृक्ष, अकेले दंती, ऐसा अविकलित मतलब केवल प्रयोग भी आप कर सकते हो। अजगंधा अश्वगंधा अजशृंगी क्षीरिणी नीलिनी क्लितक कषायैः, ये दूसरा कल्प। प्रकीर्य उदकीर्य मसूर विदल कंपिल्लक विडंग गवाक्षी कषायैः, ये तीसरा कल्प है। पीलू, प्रियाल, मृद्विका, काश्मर्य, परुषक, बदर, दाड़िम, आमलकी, हरितकी, बिभीतक, वृश्चिर, पुनर्नवा, विदारी गंधादि कषायैः, ये चौथा कल्प है। सिधु, सुरा, सौवीरक, तुषोदक, मैरेयक, मेदक, मदिरा, मधु, मधुल, मधुलक, धान्याम्ल, कुवल, बदर, खर्जूर, करकंदुबिही, ये पांचवा कल्प है। क्षीर मूत्र ही यथालाभम, और क्षीर विविध प्रकार के क्षीर और मूत्र, इनसे विरेचन कर सकते हो, ये छठा कल्प है। इनमें से यथालाभम जो आपको मिलता है और यथा इष्टम जो योग्य है, इष्ट मतलब आपको चाहिए ऐसा अर्थ नहीं है, जो उस रुग्ण की अवस्था में योग्य है उसको यथा इष्ट कहते हैं। वह उपसंस्कृत्य, फिर उसके ऊपर संस्कार करके वर्ती क्रिया चूर्ण आसव अवलेह, अब या अब वमन में आसव नहीं था पर विरेचन में आसव कल्पना दी है। अवलेह, स्नेह, कषाय, मांसरस, यूष, कांबलिक, यवागु, क्षीर उपधेयान, मोदकान अन्यांश भक्ष विकारान विविधांश योगान अनुविधाय यथार्हम विरेचनार्हाय दद्यात विरेचनम। यहाँ पे जो जो कल्प बताए हैं वो पूरे कल्प भी ले सकते हो या फिर अलग अलग सिंगल प्लांट भी आप ले सकते हो। तो इसको कहते हैं यथा इष्टम, मतलब कौन से रुग्ण में कौन सा द्रव्य यौगिक है इसको आप ले सकते हो, और जो द्रव्य उस कल्प में यौगिक नहीं है उसका आप त्याग कर सकते हो। इतनी छूट आगे उसका विवेचन आने वाला है, इसकी छूट हमें दी है। तो आप सिंगल ड्रग भी यूज कर सकते हो या फिर वो पूरा कषाय भी आप ले सकते हो। यथा इसको ही कहते हैं यथा इष्ट। तो इसको अनेक अनेक प्रकार की कल्पना करके विविध योग बना के आप जहां जिसको जो योग चाहिए, ये बुद्धि वैद्य की होनी चाहिए, किसको क्या योग देना चाहिए। एक ही कल्प देना है सबको, ऐसा AYURVEDA नहीं मानता है। ये वैद्य की विविध बुद्धि पर, मतलब बुद्धि की विविधता पर ये अवलंबित है कि किसको किसकी अवस्था में कौन सा योग्य योग योग यौगिक है, कौन सा योग परफेक्ट है, वो आपको देना चाहिए। फिर विरेचन कैसा करना है, विधिवत विरेचन करना है, उसको भी विधि बताई है। इति कल्प संग्रह विरेचन द्रव्याणाम कल्पम एषाम विस्तरेण यथावत उत्तर कालम उपदेक्षामः। इसके कल्प मतलब इनके जो अलग अलग कल्प है उनका विस्तार से कल्पस्थान में अध्याय सात से लेके बारह में विरेचन द्रव्यों का वर्णन विस्तार से किया गया है। अब आगे का जो अधिकरण है उसमें आस्थापन बस्तियों का कल्प संग्रह है और उसके अनुसार मधुरादि छह स्कंदों का वर्णन किया है। तो ये बहुत विस्तार से वर्णन है और और बहुत सुंदर वर्णन है। और अगर हम इसका उपयोग व्यवहार में करेंगे तो हमारी उम्र कम पड़ जाएगी कि कितने कल्प बताए हैं, कि कितने विविध प्रकार से आस्थापन बस्ती के कल्प है। हम एक एक करके देखेंगे। आस्थापनेषु तु भूयिष्ठ कल्पानि द्रव्याणि यानि योगमुपयान्ति तेषु तेषु अवस्थान्तरेषु आतुराणाम। मतलब आतुराणाम अवस्थान्तरेषु, आतुर के रुग्ण के अलग अलग अवस्थाओं में जो जो अलग अलग कल्प आस्थापन के कल्प उपयोग में लाए जाते हैं वो कितने हैं?
अपरिसंख्यानि, अलग अलग प्रकार के योग हम उपयोग में लाते हैं। तानि द्रव्याणि नामतः विस्तरेण उपदिश्यमानानि अपरिसंख्यानि स्युः अति बहुत्वात्। उसका नामता उल्लेख करना ये अशक्य कोटि की अशक्य बात है, क्योंकि वो अपरिसंख्येय है। आप कितने कल्पों के कितने संसर्ग करके, मतलब किसी रुग्ण में श्यामा त्रिवृत करके, श्यामा त्रिवृत और आ, मदन फल लेके, मतलब आपको आस्थापन बस्ती का योग बताने, तो मैं उदाहरण बता रहा हूं कि समझो दो द्रव्यों का संग्रह कर, संग, संयोग करके, तीन द्रव्यों का संयोग करके, चार द्रव्यों का संयोग करके, फिर कौन से रुग्ण के दोष की अवस्था में, वायु के लिए क्या, पित्त के लिए क्या, श्लेष्मा के लिए क्या, फिर उसमें वायु के तरतमत्व से, श्लेष्मा के तरतमत्व से, पित्त के तरतमत्व से, वायु प्रधान है तो उसको अनुबंध पित्त का है या श्लेष्मा का है, दुष्य कौन सा है, दोषों के गुण कौन से है, गुण में तरतमत्व कौन सा है, स्वतंत्र या परतंत्र, इसके अनुसार आपको कल्पों के द्रव्य अलग अलग आप स्वीकारेंगे। तो उसका जो वर्णन करने बैठेंगे तो एक पूरा अलग ग्रंथ निर्माण हो जाएगा। इसके लिए विस्तार है इसका बहुत, और विस्तार भय से पूरा बता नहीं पाएंगे। इसलिए इष्टः च अनति संक्षेप विस्तारः उपदेश तंत्रे, शास्त्र रचना करते समय किसी का भी जो उपदेश करना है वो ज्यादा संक्षेप में भी नहीं करना है और ज्यादा विस्तार से भी नहीं करना चाहिए। ये इष्ट है, मतलब किसी भी विषय का उपदेश ये नाति संक्षेप नाति विस्तार करना ये तंत्र में इष्ट है, यही योग्य है। इष्टम च केवल ज्ञानम, पूरे पूरा ज्ञान प्राप्त करने के लिए ये पर्याप्त है। तस्मात् इसलिए रसतः एव तानि अत्र व्याख्यास्यामः, इसलिए आस्थापन बस्तियों के कल्प हम रसतः बता रहे हैं कि कैसे करना चाहिए। रस क्यों बता रहे हैं? रस संसर्ग विकल्पो विस्तारो ही एषाम अपरिसंख्ययानाम समवेतानाम रसानाम अंशांश बल विकल्प अति बहुत्वात्। इसका विवेचन रस विमान के अध्याय के, मतलब जो प्रथम अध्याय का हमने अध्ययन किया था उसमें इसका बहुत विस्तार से वर्णन किया है। आप वो व्याख्यान फिर से एक बार सुन सकते हो। ये अधिकरण रस संसर्ग विकल्प। अब एक एक शब्द का अर्थ देखेंगे। समवेतानाम रसानाम मतलब जो रस इकट्ठे है, कोई भी द्रव्य सिर्फ एक रस का नहीं होता, द्रव्य में कई रस अलग अलग अंशांश में रहते हैं। मतलब किसी द्रव्य में मधुर बलवान रहेगा तो अम्ल कम बलवान रहेगा, मतलब मधुर एक प्लस, मधुर फाइव प्लस रहेगा, अम्ल फोर प्लस रहेगा, तिक्त थ्री प्लस रहेगा या कषाय वन प्लस रहेगा, लवण नहीं रहेगा। जैसे आमलकी में पांच रस है, हरितकी में पांच रस है, उसी प्रकार से कई द्रव्यों में तरतमत्व से सभी रसों का वहां पे या दो रसों को या तीन रसों का या चार रसों का वह उन, उनमें समावेश होता है। तो कोई भी द्रव्य एक रसात्मक होता नहीं है। इसलिए समवेतानाम रसानाम, जिस द्रव्यों में रसों का समुदाय है उनके अंशांश से, मतलब कौन सा और किसका अंश बलवान है और किसका अंश अल्प बलवान है, इसके विकल्प से, अंशांश के विकल्प, विकल्प मतलब भेद, मतलब समवेत रसों के, रस, समवेत मतलब मिश्रित, मिश्रित हुए रसों के अंशांश के भेद से बहुत्व होने से, मतलब ऐसे भेद बहुसंख्य है, you cannot count it कि ऐसे कितने भेद होंगे। मतलब मधुरतर मधुरतम मधुर, मतलब मधुरतर तमत्व है, फिर मधुरतम है अम्लतर है, फिर मधुरतम है अम्लतर है, लवण सम, सम है। इस प्रकार से छह रसों के परस्पर संसर्ग ये अपरिसंख्येय हो सकते हैं। इसलिए रसों के संसर्ग विकल्प विस्तार, ये जो रसों के संसर्ग विकल्प, रसों का संसर्ग मतलब दो रस इकट्ठे, तीन रस इकट्ठे, चार रस इकट्ठे, पांच रस इकट्ठे, छह रस, उसमें भी तरतम मतलब एक रस तर है एक रस तम है, दोनों समान है, एक रस बलवान है एक बलवान नहीं है, एक रस किस कौन से अंश से बलवान है, ऐसे उनके अपरिसंख्येय उसके हो सकते हैं रसों के संसर्ग के विकल्प मतलब भेद। ये इनका जो विस्तार करने बैठेंगे तो ये बहुत मुश्किल है उसके काउंटिंग करना, तो ये अपरिसंख्येय है। तस्माद इसलिए द्रव्याणाम च एक देशम उदाहरणार्थम, हम एक देश से मतलब संक्षेप में वर्णन करेंगे और वो उदाहरणार्थ बताएंगे। समुचित वर्णन करना हमारी शक्ति के बाहर है, इसलिए हम एक देश से और उदाहरण मात्र में हम उल्लेख करेंगे। रसेषु अनुविभज्य, रसों के द्वारा उन द्रव्यों का विभाजन करके, रसैकैकस्येन च नाम लक्षणार्थम, रसों के एक एकशः वर्णन करके नाम लक्षणार्थ षड अस्थापन स्कंधः रसतः अनुविभज्य व्याख्यास्यन्ते। आस्थापन स्कंद जो है वो रसों के अनुसार छह आस्थापन स्कंदों का हम व्याख्यान करेंगे। यहाँ पे अनति संक्षेप विस्तार जो बताया है वो सामान्य यथा सामान्य द्वारा ज्ञानम भवति, ये इष्ट है। और ये यहाँ जो कहते हैं कि नाम लक्षणार्थम, इसकी टीका भी बहुत महत्व की है, टीका चक्रपाणि की है, नाम लक्षणार्थम इति षड आस्थापन स्कंधा इति साक्षात उक्ता नाम जीवकादीनाम नामार्थम, मतलब साक्षात वर्णन भी किया है। मधुर स्कंद में क्या है, अम्ल में क्या है, लवण में क्या है, कषाय में क्या है, तिक्त में क्या है, कटु में क्या है, ऐसे वर्णन हमने प्रत्यक्ष उक्तों के किए हैं। इसको भी नाम लक्षण, उनके नाम बताए। और दूसरा अनुक्ता नाम मधुरादि द्रव्याणाम तज्जातीयत्वेन लक्षणार्थम आस्थापन योगी द्रव्य समूह व्याख्यास्यन्ते। और इनके द्वारा जो द्रव्य यहाँ पे बताए नहीं है, ऐसे अनुक्त द्रव्य है, उनका भी समावेश इसमें करना चाहिए। ये नाम और लक्षण इन दोनों के द्वारा प्रयोग करना चाहिए। इसलिए सभी का वर्णन करना हमारी शक्ति के बाहर है, कर सकते हैं, पर अगर करने के लिए बैठेंगे तो इसी में पूरा ग्रंथ पूरा हो जाएगा और इतना समय भी नहीं है। इस अब ये क्यों कर रहे हैं, इसका उत्तर आगे दिया है। इसलिए इसलिए प्रायः एक जिसमें प्रधान रस है उसका उस द्रव्य का उस स्कंद में समावेश किया है। जिसमें मधुर प्रायः है, मधुर महत्व का रस है, उसका हमने मधुर स्कंद में समावेश किया है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि उसमें बाकी के रस नहीं है।
एक कोई भी द्रव्य एक रसात्मक नहीं होता है, ये पहला नियम है। अब आगे सूत्र 138 में कहते हैं यत्तु षड्विधम आस्थापनम एक रसमित्याचक्षते भिषजाः। इसलिए षड्विध आस्थापन का जिसमें जो द्रव्य रस प्रधान है उसके द्वारा हमने विभाजन किया है। तद दुर्लभतमम संसृष्ट रस भूयिष्ठत्वात् द्रव्याणाम, क्योंकि संसृष्ट रस द्रव्य है उनका विभाजन करना ये बहुत कठिन है। तस्मात् इसलिए मधुराणि मधुर प्रायाणि मधुर विपाकानि मधुर प्रभावाणी च मधुर स्कंदे मधुराणि एव कृत्वा उपदेक्षन्ते। जिस द्रव्यों में मधुर रस है या मधुर प्राय है, मतलब प्रबल मधुर है, मधुर विपाक, जिनका विपाक मधुर है, रस कटु हो सकता है, रस तिक्त हो सकता है, पर विपाक मधुर है, ऐसे भी द्रव्य जिनका प्रभाव मधुर है, ऐसे द्रव्य मधुर स्कंद में हमने समावेश किए हैं। तथा इतराणी द्रव्याणि, ऐसा ही अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, इनके भी स्कंदों के लिए समझना चाहिए। जैसे अम्ल में जो अम्ल रस के है, अम्ल प्राय है, अम्ल विपाक के है, अम्ल प्रभाव के है, वो अम्ल स्कंद में है। जो कटु है, कटु प्राय है, कटु विपाकी है, कटु प्रभाव के है, वो कटु स्कंद में समावेश किया है। जो अम्ल है, जो तिक्त रस के है, तिक्त प्राय है, तिक्त विपाक के है, तिक्त प्रभाव के है, वो तिक्त में है आए। जो कषाय रस का है, कषाय प्राय है, कषाय विपाक का है, कषाय प्रभाव का है, वो कषाय स्कंद में समावेश किया है। यही नियम जो आत्रेयभद्र काव्य में जो रसों के संग्रह बताए हैं, वहां पे भी ये लगाना है, क्योंकि कोई भी द्रव्य में एक ही रस नहीं होता। तो जिसमें प्रायः है, प्रबल है, या जिसका विपाक उस रस का है, उसका समावेश उस स्कंद में किया है। तद यथा, अब स्कंद का वर्णन कर रहे हैं। प्रथमतः मधुर स्कंद, जीवक ऋषभकौ जीवंती वीरा तामलकी काकोली क्षीर काकोली मुद्गपर्णी माशपर्णी शालपर्णी पृष्णिपर्णी असनपर्णी मधुपर्णी मेदा महामेदा कर्कट शृंगी शृंगाटिका छिन्नरुहा छत्रा अतिछत्रा श्रावणी महाश्रावणी सहदेवा विश्वदेवा शुक्ला क्षीर शुक्ला बला अतिबला विदारी क्षीर विदारी क्षुद्र सहा महासहा ऋष्यगंधा अश्वगंधा वृश्चिरहा पुनर्नवा बृहति कंटकारिका उरुबक मोरट श्वद्रंष्ट्रा संहर्षा शतावरी शतपुष्पा मधुपुष्पी यष्टिमधु मधुलिका मृद्विका खर्जूर परुषक आत्मगुप्ता पुष्कर बीज कशेरुक राजकशेरुक राजादन कतक काश्मर्य शीतपाक्योदनपाकी तामल ताल खर्जूर मस्तक ताल खर्जूर मस्तक इक्षु इक्षुवालिका दर्भ कुश काश शाली गुंद्रा इत्कट शरमूलम राजक्षवक ऋष्यप्रोक्ता द्वारदा भारद्वाजी वनत्रपुषी अभिरूपत्री हंसपादी काकनासिका कुलिंगाक्षी क्षीरवल्ली कपोलवल्ली कपोतवल्ली सोमवल्ली गोपवल्ली मधुवल्ली चेती। इतने सारे द्रव्य मधुर स्कंद में है। देखिए, AYURVEDA में औषधों की कोई कमी नहीं थी।
क्या देना चाहिए यह प्रश्न आता ही नहीं था, किसको क्या देना चाहिए यह प्रश्न आता था, या ये द्रव्य कौन सी अवस्था में देना ये प्रश्न, मतलब इन्होंने कितना अभ्यास किया होगा। इतने द्रव्यों में मधुर रस प्राय है, मधुर विपाक है या मधुर प्रभाव है, इनका समावेश स्कंद में किया है। मतलब मधुर रस के कितने द्रव्य उनके पास थे। अब इनका क्या करना है वो आगे बताते हैं। एषाम एवं विधानाम अन्येषाम च, इसमें से सभी या जो मिलेंगे वो, या जो यौगिक है वो, आप एक एक भी दे सकते हो, दो भी दे सकते हो, तीन भी करके दे सकते हो, चार करके दे सकते हो, आप, आप कितने चाहिए उतने मल्टी परमुटेशन कॉम्बिनेशन कर सकते हो, ये आपकी बुद्धि के ऊपर डिपेंड है। ये अन्येषाम च मधुर वर्ग परिसंख्यातानाम, इस मधुर वर्ग में परिसंख्या जो किया है ऐसे औषध द्रव्यों का छेद्यानी खंडशा छेद है, जिनके टुकड़े कर सकते हैं उनके खंडशा टुकड़े करके, भेद्यानी च अणुशा भेदित्वा, जिनका चूर्ण कर सकते हैं उनका अणुशा चूर्ण करके, प्रक्षाल्य अच्छे से धो के, पानी ये न सुप्रक्षालिता नाम स्थाल्याम, जिसमें अच्छे थ-, जो थाली है जो अच्छे से धोई हुई है उस थाली में समावाप्य रख के, पयसा अर्धोदकेन, दूध में आधा पानी डाल के, वो दूध में आधा पानी मिला हुआ दूध उसमें डाल के, अभा-, अभ्या-, अभ्यासिच्य उसमें डाल के पूरा वो चूर्ण या जो टुकड़े किए हैं वो पा-, वो पानी युक्त दुग्ध में घोल के स्थाल्याम समावाप्य स्थाली में रख के, सॉरी साधयेत द्रव्याम सततम अवघट, वो अग्नि पे रख के फिर दरवी से उसको हलाते रहिए और उसको अच्छे से क्वाथ कर लीजिए। तद उपयुक्त भूयिष्ठे अंबसी गतरसेषु औषधेषु पयसी, तब उसमें से पानी सब चला जाए और द्रव्यों के जो रस है वो दुग्ध में पूरे उतर जाए। इसके बाद ये समझकर अनुपदग्धे, वो पूरा जले नहीं, इससे पहले ही स्थाली ऊपर उत्य, स्थाली आग से नी-, नीचे रखिए, सुपरिपूतम फिर अच्छे से छान लीजिए। पयः सुखोष्णम, ऐसा परिपूत किया हुआ दुग्ध सुखोष्ण जब होता है, मतलब सह कर सकते हैं उष्ण, ऐसा उष्ण है, तो उसमें घृत तैल वसा मज्जा लवण फाणित इतना डाल के फिर बस्तीम वात विकारिणे विधिज्ञा विधिवत दद्यात, तो वात विकार में ऐसे सुखोष्ण बस्ती इस द्रव्यों से आप दे सकते हो। अगर आपको पित्त विकार में देनी है तो शीत करके, ये जो दुग्ध आपने तैयार किया है सिद्ध दुग्ध, उसको शीत करके उसमें मधु सर्पी डाल के पित्त विकारणे विधिवत दद्यात, पित्त विकार में या आस्थापन बस्ती दे सकते हो। इति मधुर स्कंदः। इस प्रकार से अब ये, अब इसके कितने कल्प होंगे? अपरिसंख्य कल्प होंगे। जितने द्रव्य यहाँ पे दिए हैं उनके अलग-अलग सं-, सं-, संयोग संस्कार करके आप अलग-अलग प्रकार के आस्थापन बस्ती पित्त और वात विकार में दे सकते हो। वात विकार में देना है तो सुखोष्ण देना है, पित्त विकार में देना है तो शीत करके देना है और वो मधु सर्पी डाल के देना है। तो इस प्रकार से आस्थापन बस्ती के अपरिसंख्य मधुर स्कंद के कल्प यहाँ पे वर्णन किए। देखिए, this is the beauty of our AYURVEDA.
आपको आप जिंदगी चले जाएगी आपको कल्प चूज करते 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 या यौगिक तैयार करते करते। अब आगे है अम्ल स्कंद। अम्र अम्रातक लकुच करमर्द वृक्षाम्ल अम्लवेतस कुवल बदर दाडिम मातुलुंग गंडीर आमलक नंदीक नंदितक शीतक तिंटिडिक दंतशठई एरावत कोशाम्र धन्वना नाम फलानी, इनके फल। पत्राणी च आम्रातक अश्मंतक चांगिरी, आम्रातक अश्मंतक और चांगिरी के पत्र। चतुर्विधानाम च अम्लिकानाम द्वयो, चतुर्विध प्रकार के अम्लिका, द्वयोः कोलयोः आम शुष्कयोः द्वयोश्च, मतलब शुष्क और आम ऐसे दो प्रकार के कोल। द्वयोः चैव शुष्क अम्लिकयोः ग्राम्य अरण्ययोः, ग्राम्य और अरण्य ऐसे दो प्रकार की सूखी हुई अम्लिका। आसव द्रव्याणि च, विविध प्रकार के आसव द्रव्य, सुरा सौवीरक तुषोदक मैरेय मैदक मदिरा मधुशुक्त शीधु दधि दधिमंड उदश्वितानि अम्लादीनि, इतने सारे अम्ल रस के ये द्रव द्रव है। इन एशाम एवं विधानाम अन्येषाम च, अब यहाँ पे जो बताए हैं और यहाँ पे जो गलती से रह गए या फिर नहीं बताए ऐसे अनुक्त, इन सभी अम्ल वर्ग परिसंख्यातानाम ऐसे औषध द्रव्यों का औषध द्रव्याणाम छेद्यानि खंडशा छेदयित्वा भेद्यानि अणुशा भेदयित्वा, जिनका टुकड़े कर सकते हैं उनके टुकड़े करके, जिनका चूर्ण कर सकते हैं उनका अणुशा चूर्ण करके, ये जो द्रव्य है अम्ल द्रव्य है, द्रवई स्थाल्याम अभ्यासिच्च। अब यहाँ पे दुग्ध का उपयोग नहीं करना है, उस द्रव्यों में ये जो अम्ल रस के द्रव है वही डाल के फिर उसी प्रकार से साधयित्वा, जो मधुर स्कंद में बताया उसी प्रकार साधयित्वा उपसंस्कृत्य यथावत तैल वसा मज्जा लवण फाणित उपयोग। जब सिद्ध हो जाए द्रव फिर उसमें तैल वसा मज्जा लवण फाणित ये डाल के सुखोष्णम बस्तीम वात विकारिणे विधि ज्ञा विधिवत दद्यात, फिर सुखोष्ण ऐसी बस्ती वात विकार में आप दे सकते हो और वो विधि पूर्वक देनी है। इति अम्ल स्कंदः, ये अम्ल स्कंद है। अब देखिए यहाँ पे उक्त बताए हैं और अनुक्त आप दे सकते हो और, और आपको कोई द्रव्य मिला के जो अम्ल रस का है वो भी आप उसमें ऐड कर सकते हो। अब यहाँ पे आप दो कल्प, दो इतने सारे द्रव्य है, इसमें से दो द्रव्य ले सकते हो, तीन द्रव्य ले सकते हो, चार ले सकते हो, पांच ले सकते हो या सभी ले सकते हो। ये आपके बुद्धि के ऊपर डिपेंड है और रुग्ण की अवस्था पे ऊपर डिपेंड है। फिर आगे है लवण स्कंद। सैंधव सौवर्चल कालवीट पाकीय अनूप कुप्य वालुकैः वालुकैः एल मौलक सामुद्र रौमक औद्भिद उशर पाटेय पाटेयक पांशुज अन्य एवं प्रकाराणि च अन्यानि लवण वर्ग परिसंख्यातानि। ये लवण वर्ग के संख्या यहाँ बताइए। एवं एतानि अम्ल उपहितानि। अब ये लवण जो द्रव्य है ये पहले चूर्ण।
के जो द्रव बताए हैं वो द्रव उसमें डाल के उष्णोदक उपहितानि उस या फिर गर्म पानी डाल के स्नेहवंती किंचित स्नेह डाल के सुखोष्णम बस्तिम वात विकारिणे विधिज्ञ विधिवत दद्यात। अब ये भी वात विकार में देने हैं। मधुर स्कंद वायु में और पित्त विकार में देना है, अम्ल स्कंद वात विकार में देना है और लवण स्कंद भी वात विकार में देना है। इति लवण स्कंद। अब आगे कटु स्कंद, पिप्पली पिप्पली मूल, हस्ति पिप्पली, चौव्य चित्रक शृंगवेर, मरीच, अजमोदा, आर्द्रक, विडंग, कुस्तुम्बुरु, पीलू, तेजोवत, तेजोवती, एला, कुष्ठ, भल्लातक, भल्लातकास्थि, हिंगुनिर्यास, किलीम, मूलक, सर्षप, लशुण, करंज, शिग्रु, शिग्रुक, महाशिग्रु, खरपुष्पा, भूस्तृण, सुमुख, सुरस, कुठेर, अर्जक, गंडीर, कालमालक, पर्णास, क्षवक, फणिंजक, क्षार, मूत्र, पित्तानि इति। क्या बताया? अम्ल इन घृत, घृत डालना है। अम्ल स्कंद का जब आप अम्ल स्कंद से जब द्रव डाल के उसका क्वाथ तैयार करोगे तो उसमें घृत डालना न, कहीं नहीं बताया, क्योंकि वा, वात विकार में देना है ना किंचित, क्योंकि तैल बताया है, अम्ल ने घृत नहीं बताया, तैल बताया, क्योंकि वात विकार में देना है। तो आ, हम कटु स्कंद देख रहे हैं। गंडीर, कालमालक, पर्णासक, शवक, फणिंजक, क्षार, मूत्र, पित्तानीति, इतने सारे द्रव्य ये कटु रस के हैं। एशाम एवं विधानाम च अन्येषाम कटु वर्ग परिसंख्यातानाम, यहाँ पे जो बताए हैं या यहाँ जो बताए नहीं ऐसे अन्य कटु वर्ग में परिसंख्यात, मतलब कटु वर्ग में जिनकी गणना की जाती है ऐसे औषध द्रव्याणाम, ऐसे औषध द्रव्यों का छेद्यानि खंडशा छेदयित्वा भेद्यानि अनुषा भेदयित्वा, अभी अर्थ आपको पता है। गोमूत्रेण सह, यहाँ पे गोमूत्र डाला, डालने के लिए कहा है, मतलब इन जो द्रव्य है इन द्रव्यों के चूर्ण करके या टुकड़े करके उसमें गोमूत्र डाल के सह साधयित्वा, फिर उसका विधिवत क्वाथ करिए, उपसंस्कृत्य, और फिर उसमें यथावत अगर जिस जिसमें जे डालना चाहिए उसके अनुसार मधु तैल लवण उपहितम, मधु तैल और लवण ये योग्य मात्रा में डालकर सुखोष्णम बस्तिम, सुखपूर्वक जो सुखोष्ण है ऐसी बस्ती तैयार करके श्लेष्म विकारिणे विधिज्ञ विधिवत दद्यात, उसमें श्लेष्म विकार वि, विकार में देना है। अब कटु स्कंद के द्रव्य श्लेष्म विकार में कहा है, इसका अर्थ वो वायु और अम्ल, वायु और पित्त में देना नहीं है उसका, इसके संदर्भ आगे बताया है। इति कटुक स्कंद, ये कटुक स्कंद है। अब आगे है तिक्त वर्ग, तिक्त स्कंद है। चंदन, नलद, कृतमाल, नक्तमाल, निंब, तुम्बुरु, कूटज, हरिद्रा, दारु हरिद्रा, मुस्ता, मुरवा, किरातिक्त, कटुक, रोहिणी, त्रायमाणा, कारवेल्लिका, करीर, करवीर, केबुक, कठिल्लक, वृषमंडुकपर्णी, कर्कोटक, वार्ताक, वार्ताकु, कर्कश का, काकमाची, काकोदंबरिका, सुशवी, अतिविषा, पटोल, कुलक, पाठा, गुडुची, वेत्राग्र, वेतस, विंक विकंतक विकंकतक, बकुल, सोमवल्क, सप्तपर्ण, सुमना, अर्क, अवलगुज, वचा, तगर, अगुरु, वालक, उशीर इति। एषाम एवं विधानाम च अन्येषाम। यहाँ पे जो बताए हैं और यहाँ पे जो बताए नहीं ऐसे अन्य भी तिक्त वर्ग परिसंख्याता जो तिक्त वर्ग में आते हैं ऐसे औषध द्रव्याणाम, ऐसे औषध द्रव्यों को छेद्यानि खंडशा छेदयित्वा भेद्यानि अणुषा भेदयित्वा प्रक्षाल्य, फिर अच्छे से धो के पानीयेन अभ्यासिच्च साधयित्वा, फिर पानीय जो जो द्रव्य है, जो पानीय वर्ग है उसमें से योग आप एक चूज करके उसमें फिर डाल के साधयित्वा अच्छे से साधन सा, सिद्ध करके उपसंस्कृत्य फिर क्वाथ बना लिया तो उसमें यथावत मधु तैल लवण उपहितम, मधु तैल और लवण ये डाल के सुखोष्ण बस्ती, सुखोष्ण बस्ती करके श्लेष्म विकारणे विधिवत विधि विधिज्ञा दद्यात। विधिज्ञ व्यक्ति ने श्लेष्म विकार में सुखोष्ण बस्ती करके देनी चाहिए। शीतम तु मधुसर्पिभ्याम अभ्य अब उपसंसृज्य पित्त विकारणे विधिज्ञा विधिवत दद्यात। और अगर पित्त विकार में देनी है तो इस क्वाथ को शीत करके, ज्यादा ठंडा भी नहीं करना है, थोड़ा सा शीत करके फिर उसे मधु और सर्पे डाल के विधिवत उसको पित्त विकार में देनी है। मतलब तिक्त रस ये श्लेष्म विकार में है और पित्त विकार में है। इति तिक्त स्कंदः। अब ये पूरा सभी द्रव्य इकट्ठा करके देना है ऐसा नहीं है, इसमें से कोई दो या तीन या चार पांच छह सात आठ ऐसा करके आप जो चूज कर सकते हो उसमें से आप चूज करके उसको क्वाथ बना के फिर उसमें लवण वगैरह डाल के मधु मधु तेल डाल के आप दे सकते हो। अब आगे है कषाय स्कंद। प्रियंगु अनंता ताम्रास्थि आम्रास्थि अंबष्टिका कटवंग लोध्र मोचरस समंगा धातकी पुष्प धातकी पुष्प पद्मा पद्मकेशर जम्वाम्र प्लक्ष what P कपीतन उदुंबर अश्वत्थ भल्लातकास्थि अश्मंतक शिरीष शिंशपा सोमवल्क तिंदुक प्रियाल बदर खदिर सप्तपर्ण अश्वकर्ण स्यंदन अर्जुन इरिमेद एलवालुक परिपेलव कदम्ब शल्लकी झिंगिनी काश कशेरुक राजकशेरुक कटफल वंश पद्मक अशोक शाल धव सर्ज भूर्ज शण खर पुष्पा खरपुष्पा खरपुष्पा अपुरशमी माचिक वरंग वरक तुंग अजकर्ण स्फुर्जक बिभीतक ककुभि ककुंभी पुष्कर बीज बिस मृणाल ताल खर्जूर तरुणानी इति। एषाम एवं विधानाम च अन्येषाम कषाय वर्ग परिसंख्यातानाम, मतलब जहां पे ये बताए हैं और जो अन्य अनुक्त है ऐसे कषाय वर्गों के औषध द्रव्यों को छेद्यानि खंडशा छेदयित्वा भेद्यानि अणुषा भेदयित्वा प्रक्षाल्य पानीयेन अभ्यासिच्य, अब पानीय द्रव्य से उसमें उसको डाल के उसका अच्छा क्वाथ साधयित्वा क्वाथ करके सो उपसंस्कृत्य यथावन मधुतैल लवण उपेत, उसमें मधुतैल लवण डाल के सुखोष्णम बस्तीम श्लेष्म विकारिणे विधिज्ञः विधिवत दद्यात। श्लेष्म विकार में सुखोष्ण बस्ती देनी है। शीतम तु मधु सर्पिभ्याम उपसंसृज्य पित्त विकार दद्यात, और शीत करके मधु और घृत डाल के पित्त विकार में देने, देना चाहिए। इति कषाय स्कंध। अब ऐसा आपने देखे, ये सभी छह स्कंद हो गए, आपने पढ़े, अब हमने पढ़े, और अब हमें यह भी लगा कि कई द्रव्य दो दो या तीन तीन स्कंद में आया है। जैसे भल्लातक अस्थि कषाय में भी है, तिक्त में भी, ऐसे कई द्रव्य अलग अलग जगह है। तो ये रिपीटेशन किया है क्या? नहीं, पहले ही मैंने ये क्लियर किया था कि कोई भी द्रव्य ये एक रस का नहीं होता, इसलिए जिसमें जो रस बलवान है या जिस विपाक का है या जिस प्रभाव का है उसका उस उस गुण में समावेश किया है। चक्रपाणि कहते हैं इसकी टीका में, अत्र च स्कंदेषु यद द्रव्यम स्कंदद्वये पठन्ते तद उभय गुणयुक्तत्वेन उभय अत्रापि योगीति। जो द्रव्य दो या तीन स्कंद में वर्णन किए हैं वो दोनों गुण से युक्त होने से दोनों जगह वो यौगिक है, इसलिए ये पुनरुक्ति नहीं है या पुनः पुनः बताया ऐसा नहीं है। हर एक कल, कल बस्ती के अनुसार उस द्रव्यों का चयन किया है। ये आपकी बुद्धि पे आ, हमें, हमें पूरा फ्री हैंड दिया है कि आप करो, कि रुग्ण की अवस्था देखो, इस स्कंद में से द्रव्य चूज करो। अब हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारे पास स्कंद ऑलरेडी तैयार है, इसमें से जो अवेलेबल है उसमें से जिस अवस्था में जो यौगिक है उसको इस प्रकार से बस्ती तैयार करके सिर्फ देनी है, इतना ही काम हमें करना है, बाकी उन्होंने पूरा काम करके रखा है। अब आगे बताते हैं, तत्र श्लोकः षड्वर्गा परिसंख्याता य एते रसभेदतः आस्थापनम अभिप्रेत्य तान विद्यात सर्वयोगिकान। जहां पे ये रसों के भेद के अनुसार छह प्रकार के आस्थापन स्कंद, आस्थापन के लिए ये स्कंद तैयार किए, स्कंद का अर्थ समूह है, वो सभी यौगिक है ये समझिए, मतलब उन्होंने खुद करके देखे हैं, सिर्फ ऐसे नाम इकट्ठा करके लिखे ऐसा नहीं है, ये सार्वयौगिक है, मतलब उनको इसका उपयोग उन्होंने किया और फिर वो कल्प यहां पे लिखे हैं। आगे कहते हैं सर्वशः ही प्रणिहितः सर्वरोगेषु जानता सर्वान् न योगान् नियच्छन्ति येभ्य आस्थापनम हितम। मतलब इसमें से सभी वर्ग, सभी का सभी वर्ग, पूरा का पूरा मधुर स्कंद या पूरा का पूरा अम्ल स्कंद भी आप दे सकते हो, या उसमें से कोई एक दो या तीन द्रव्य दे सकते हो, या और एक उन्होंने बताया है कि समस्त वर्गों में से, मतलब कुछ द्रव्य मधुर स्कंद के, कुछ द्रव्य अम्ल स्कंद के, कुछ द्रव्य तिक्त स्कंद के, कुछ लवण स्कंद के, कुछ ऐसे भी आप कॉम्बिनेशन कर सकते हो और बस्ती दे सकते हो। ऐसा थोड़ी, ऐसा थोड़ी है कि सिर्फ मधुर स्कंद की बस्ती देनी है, ये तो उन्होंने बता के रखा है, आप वो भी उस प्रकार से भी दे सकते हो, या फिर छह रसों में से जो जो द्रव्य आपको योग्य लगता है उस अवस्था में वो आप चयन करके उसकी फिर बस्ती करके दोषों के अनुसार उस प्रकार के आस्था बस्ती दे सकते हो। इसको अभी आ रहा है, आवाज आ रही है, अभी आवाज आ रही है, मैसेज आया है कि नॉट नॉट ऑडिबल? अभी आवाज आ रही है क्या? Should I continue? तो इस प्रकार से बस्ती दे सकते हो। अब आगे का सूत्र है 47, वो कहते हैं येषाम येषाम प्रशांत वर्गा विकाराणाम तेषाम ते परिकोपना। मतलब जिस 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 मधुर स्कंद में, मधुर स्कंद ये वायु के लिए बताया है, पित्त के लिए बताया है, अम्ल स्कंद ये वायु के लिए बताया है, तिक्त स्कंद ये श्लेष्म के लिए बताया है, कटु स्कंद श्लेष्म के लिए बताया है, कषाय स्कंद श्लेष्म और पित्त के लिए बताया है, लवण स्कंद वायु के लिए बताया है। तो फिर जिस जिसमें ये न परिकीर्यता, मतलब कषाय स्कंद में वायु के लिए बताया नहीं है, तो वहां पे ये परिकोपना, अगर आपने वायु में, वायु के विकार में अगर आपने कषाय का स्कंद की बस्ती दी तो वो वायु का वात विकार बताया है। तो आग आप अगर लवण अम्ल में वात विकार के लिए बताया है, श्लेष्मा और पित्त के लिए बताया नहीं है, तो उसमें आपने वो बस्ती दी तो वो उसका प्रकोप करेगा। इति एते षड आस्थापन स्कंदा रसतः अनुविभज्य व्याख्याता। इसलिए यहां पे छह रसों के अनुसार आस्थापन स्कंद का वर्णन किया। अब इसमें कुछ टीका बहुत महत्व की है, ये टीका का हम विचार करेंगे। चक्रपाणि कहते हैं कि इदानीं सर्ववर्गाणां सर्वेषु आस्थापन साध्य रोगेषु यौगिकत्वं यदुक्तं तत् पित्तज्वरे कटुवर्गेण आस्थापनं पित्तज्वर पित्तकरत्वात् ज्वरवर्धकं भवति। मतलब कटु वर्ग में क्या बताया है कि कटु वर्ग श्लेष्मा विकार में देनी चाहिए, बाकी दो रसों का वर्णन नहीं किया है। तो अगर आप पित्त ज्वर में कटु वर्ग से आस्थापन बस्ती दोगे तो उसमें पित्त ज्वर बढ़ जाएगा, क्योंकि वो पित्तकर है। इसीलिए न दोष विशेषेण सर्वगणानाम यौगिकम एवं एतदुक्तम, इसलिए दोषों के अनुसार ये बस्ती का विचार करना चाहिए। ग्रंथकारों ने करके ये उल्लेख करके रखा है, सिर्फ हमें उसका उपयोग करना है। आगे कहते हैं तत्र मधुर स्कंदः कफ प्रशांत्यर्थम अनुक्तः तेन कफवर्धकः। मधुर स्कंद में क्या बताया है कि आप सुखोष्ण बस्ती करके वात विकार में दीजिए और शीत बस्ती करके पित्त विकार में दीजिए। तो यहाँ पे कफ का, कफ विकार का उल्लेख नहीं किया है, इसलिए मधुर स्कंद के द्रव्य एक कफवर्धक है, इसलिए वहां पे उनमें ये बस्ती नहीं देनी है। इस प्रकार से प्रत्येकम, आगे कहते चक्रपाणि, प्रत्येकम तु वर्गाणाम साध्यत्वेन अनुक्त रोगान हंतृत्वम उच्यते येषाम इत्यादिना। इसलिए प्रत्येक वर्ग में कौन से कौन से व्याधियों का नाश करता है हमने बताया है, आप अनुक्त का उस प्रकार से अध्ययन कर सकते हो। अब आगे का जो सूत्र है 149, ये बहुत महत्व का सूत्र है।
तेभ्यो भिषक बुद्धिमान, इसलिए इन सभी स्कंदों में से जो बुद्धिमान वैद्य है उसने परिसंख्यातम अपि, मतलब जिस गण में जिसका उल्लेख किया है, ऐसा होते हुए भी यद्यद द्रव्यम अयौगिकम मन्येत, अगर किसी अवस्था में वो द्रव्य अयौगिक है, देना नहीं चाहिए, तत् तत् अपकर्षयेत, तो आप उस गण में से उसको निकाल दीजिए। और यत् यच्च अनुक्तम अपि यौगिकम मन्येत तत् तत् विदद्यात, और जो जो द्रव्य जिस स्कंद में वर्णन नहीं किया है फिर भी आपको यौगिक लग रहा है तो आप उसका उपयोग उस स्कंद में कर सकते हो। देखो, हमें फ्री हैंड दिया है करने के लिए, ऐसा रिजिड नहीं है कि यही द्रव्य देने हैं, यही स्कंद है, ऐसा नहीं बताया है। ये स्कंद बताया, इसमें आपको अगर लग रहा है कि ये द्रव्य योग, योग्य नहीं है इस अवस्था में, तो आप वो मत दीजिए। और अगर दूसरा द्रव्य जो यहाँ पे बताया नहीं है पर आपको यौगिक लग रहा है तो आप वहां पे उसका उपयोग कर सकते हो। This is the free hand given by acharyas. क्या हम उसका उपयोग करते हैं? नहीं करते हैं। हम बस एक रिजिड, रिजिडिटी लाए हैं हमने, जैसे एलोपैथी में है वो हमारे ऊपर आया है कि पैरासिटामोल छोटा बच्चा हो, बड़ा हो, स्त्री हो, पुरुष हो, सबको एक द्रव्य देते हैं वो। ऐसा AYURVEDA में नहीं है। हर एक रुग्ण के लिए आपको नया योग कर, हम, आप नया योग कर सकते हो, तरतमत्व से कर सकते हो, जो चाहिए वो ऐड कर सकते हो, जो नहीं चाहिए वो निकाल सकते हो। यही नियम जो 50 महाकषाय बताए हैं उन महा 50 महाकषाय को भी लगाना है। समझो जीवनीय 10 वहां पे बताया है नियम, 10 द्रव्य जीवनीय में वर्णन किए हैं, पर आज हमें कोई द्रव्य मिलते नहीं है, तो अनुक्त द्रव्य आप उसमें डाल सकते हो और नया जीवनीय गण बना सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि ये द्रव्य वहां पे उपयोग में नहीं है तो उसको निकाल सकते हो। जो समझो लेखनीय महाकषाय है या फिर, अ, वर्ण्य महाकषाय है, तो ये 10 जो द्रव्य बताए वो दसों का 10 द्रव्य इकट्ठा करके देने नहीं है। हर एक 10 द्रव्यों की, एक एक द्रव्यों की अलग अलग अवस्था है, उसको हर एक अवस्था में एक एक द्रव्य देने हैं या 2 द्रव्य देने हैं या 3 द्रव्य देने हैं या 4 करके दे सकते हो। मतलब एक महाकषाय के एक महाकषाय में 10 द्रव्य है, इसके अपरिसंख्य परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, आप दे सकते हो। 10 द्रव्य इकट्ठा करके देना, इसके लिए बुद्धि नहीं लगेगी। ये तो मंदानाम व्यवहार है। मंद व्यक्ति के लिए बताया कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, वर्ण्य करना है तो 10 द्रव्यों में से जो मिल रहे हैं उसका पूरा करके आप उसकी वटी या क्वाथ करके दे दो। पर बुद्धिमान व्यक्ति ने क्या करना है, हर एक द्रव्य की अपनी अपनी अवस्था तय करनी है।
समझो वर्ण द्रव्य है, वर्ण महाकषाय है, उसमें दस द्रव्य है, तो हर दस, हर एक द्रव्य की अलग अलग अवस्था होगी। किसमें पित्त का कार्य करेगा, श्लेष्मा के कार्य करेगा, किसमें वायु का कार्य करेगा, किसमें अपरतंत्र का कार्य करेगा। मतलब वर्ण विकृत होने के जितने सारे हेतु हैं उसमें से अलग अलग अवस्था में अलग अलग द्रव्य काम करेगा। या दो द्रव्य मिलकर काम करेंगे, या तीन द्रव्य मिलकर काम करेंगे, या चार द्रव्य मिलकर काम करेंगे, या पांच द्रव्य मिलकर काम करेंगे, या किसी अवस्था में दस के दस द्रव्य इकट्ठा मिलकर काम करेंगे। आप बिना सोचे दस के दस द्रव्य इकट्ठा करके दे रहे हो तो you are, मतलब हम क्या कर रहे हैं, we are diluting the science and we are distribute, disturbing the national property, we are wasting the national property. जहां पे जो द्रव्य यौगिक नहीं है उसमें हम अगर वो द्रव्य दे रहे हैं तो हम उस द्रव्य का बिना कारण नाश कर रहे हैं। पहले ही वनस्पतियां कम है और सारी कंपनियां उसको निचोड़ निचोड़ के, अभी देखो गुड़वेल गुड़ूची आपको मिलेगी नहीं दो साल आगे, जैसे कुटकी का हो गया था, अब गुड़ूची मतलब संशमनी वटी मिलेगी ही नहीं आपको, क्योंकि पूरा भारत खा रहा है संशमनी वटी। वो क्यों बताया है? अगर आपको तकलीफ हुई तो खाना है, पर घबरा के सब संशमनी वटी रोज सेवन करेंगे तो वो यौगिक नहीं है। अभी जरूरत पड़ेगी तो लीजिए, पर अभी गुड़ूची जाएगी पूरा। ऐसे ही हमने सबका नाश करके रखा है। जिसकी जरूरत नहीं है वो द्रव्य देने की कोई बात नहीं, जो आवश्यक है वही द्रव्य लीजिए। एक द्रव्य लीजिए और वो पूरा व्याधि ठीक होना चाहिए। यह अपेक्षा है ग्रंथकारों की हमसे। जैसे महाकषाय बताए वैसे ये स्कंद बताए बस्ती के, इसमें से सभी द्रव्य लेना है ऐसा नहीं है। आपको अगर लग रहा है कि यह अवस्था में द्रव्य नहीं योग्य नहीं है, आप निकाल दीजिए। और अगर आपको लग रहा है कि यह द्रव्य यहां वर्णन नहीं किया है पर यह यौगिक लग रहा है, तो you can add it. आपकी बुद्धि के ऊपर डिपेंड है। फ्री हैंड दिया है हमें। कितने हम भाग्यशाली है कि हमारे पास इतना सुंदर शास्त्र है और हम इसको डाइल्यूट करके रखे हैं। और हमें किसकी मतलब कौन अच्छा लगता है? मॉडर्न अच्छा लगता है। क्यों? जिसको कुछ नियम नहीं है, डोज चेंज होते रहते हैं, हर द्रव्य उनके हर टैबलेट हर हर ड्रग दस साल के बाद निकल जाते हैं। अब कोई पेन ये यूज नहीं करता, आ, क्या नाम है उसका, पेन, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन यूज नहीं करता कोई। मेरे पिताजी जब प्रैक्टिस करते थे तो बहुत सारा पेनिसिलिन का यूज किया उन्होंने। अब पेनिसिलिन को बैन है पूरे जग, पूरे दुनिया में बैन है पेनिसिलिन। मतलब जिसके द्रव्य स्थिर नहीं है, जिनके ड्रग बदलते रहते हैं, वो हमें अच्छा लगता है। और जो शतकों शतकों से यहां पे लिख के रखा है और आपको फ्री हैंड दिया है कि आप ये द्रव्य आपके तरह इस्तेमाल करो, आपको जो चाहिए वो निकालो, जो नहीं है वो ऐड करो, वो आपको, आप उसकी तरफ देखते भी नहीं हो। मतलब मैं आपके लिए, मैं मेरी उसमें मैं भी आता हूं, हम उसकी तरफ देखते भी नहीं है। उपयोग तो दूर की बात है।
अब विमान स्थान कौन पढ़ेगा, उसका आठवां अध्याय कौन पढ़ेगा, उसका आखिरी पार्ट कौन पढ़ेगा? और इतना महत्व का विषय है, इतने सारे पंचकर्म सेंटर है, कौन से पंचकर्म सेंटर में इस प्रकार से बस्ती दी जाती है? मैंने नहीं देखी, मैं भी नहीं करता हूं, करनी चाहिए पर हमने, क्योंकि हमारी बुद्धि डाइल्यूट हो चुकी है। Yes, we are exploiting our resources. और आगे की पीढ़ियों के लिए रखेंगे या नहीं रखेंगे हम, या समुचित नाश करने वाले हैं। इसलिए इस प्रकार की बीमारी आती है और हमें घर पे बैठना पड़ता है। वी आर द वायरसेस. दुनिया के लिए हम वायरस है। मनुष्य ये सबसे विषयुक्त प्राणी है सभी दुनिया में। बाकी के प्राणियों के लिए हम सबसे विषारी है। जहां से हम जाते हैं ना, वहां घास भी नहीं उगती। अगर हम कैसी जमीन से बार बार जाने लगेंगे तो वहां पे घास भी नहीं उगती है। अगर हम चिड़ियों को हाथ लगाएंगे तो बाकी की चिड़िया उसको मार डालती है, नहीं तो उनमें व्याधि फैलते हैं। शास्त्र देखो, शास्त्र क्या कह रहा है। इसलिए आगे कहते हैं, वर्गम अपि वर्गेण उपसंसृज्यत एकम अनेकेन वा युक्तिम प्रमाण। आप पूरा का पूरा वर्ग भी बदल सकते हो। वर्गम अपि वर्गेण उपसंसृज्य, आप पूरा का पूरा वर्ग भी बदल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। या एक द्रव्य बदलो या अनेक द्रव्य बदलो, युक्तिम प्रमाण पर उसके लिए प्रमाण होना चाहिए। मेरे मन को भाया में कुत्ता काट के खाया, इस प्रकार से नहीं होना चाहिए। उसको प्रमाणित करके युक्ति के अनुसार करना चाहिए। कैसे करना चाहिए उसके दो बताए हैं कारण, दो दृष्टांत बताए हैं। प्रचरणम इव भिक्षुकस्य बीजम इव कर्षकस्य सूत्रम बुद्धिमताम अल्पम अपि अनल्प ज्ञानाय भवति। जो बुद्धिमान व्यक्ति है उसको अल्पशः बताई हुई चीज भी, चीज से भी बहुत सारे घटकों का ज्ञान होता है। जैसे जो भिक्षुक होता है, हर घर में जाके वो भिक्षा मांगता है, वो क्या करता है, हर घर में से थोड़ा थोड़ा धान्य लेके फिर अपना पेट भरता है। सभी जगह एक ही घर में जाके खाना नहीं खाता है, थोड़ा इस घर से मिलेगा, थोड़ा उस घर से मिलेगा, थोड़ा इस घर से मिलेगा, और फिर समुचित करके वो खाना खाता है। या फिर बीजकम बीजम एवं कर्षकस्य, कर्षक मतलब जो किसान है वो खेत में थोड़ा सा धान्य डालता है और उसमें से बहुत सा धान्य फिर से प्राप्त करता है। मतलब बीज एक रोएगा और उस एक बीज से कई सारे धान्य प्राप्त होंगे। थोड़ा सा बीज डालेगा खेत में और उससे धान्य उसको किलो किलो में धान्य मिलेंगे। वैसे ही बुद्धिमान व्यक्ति क्या करता है, अल्पशः जो चीज बताई है उसमें से उसका विस्तार करते करते बहुत सारे घटकों का ज्ञान कर लेता है। मंद बुद्धि इसलिए क्या किया है, तस्मात् बुद्धिमताम ऊह अपोह वितर्कः। <clears throat> इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति को कैसे होना चाहिए, <coughs> ऊहापोह और वितर्क होना चाहिए। ऊहापोह का अर्थ है, ऊह मतलब अतिरिक्त संयोग जो नहीं वर्णन किया है वो डाल दीजिए, और अपोह मतलब ततो निष्कासनम, जिसका समावेश है उसको निकाल दीजिए। और वितर्क का अर्थ है अत्र अयम यौगिकः न वा इति, ये टीका है योगेंद्रनाथ सेन की। जिस व्याधि में, जिस रुग्ण की अवस्था में यह द्रव्य यौगिक है या नहीं है, ये समझना, इसका विचार करना, इसको वितर्क कहते हैं। इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति में ऊह, अपोह और वितर्क के साथ जो द्रव्य चाहिए वो डालिए, जो द्रव्य नहीं चाहिए वो निकाल के परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन करके हर एक रुग्ण की अलग अलग कल्प तैयार कीजिए। हमने आपको सार बता के रखा है, कल्प अलग अलग तैयार करना यह आपकी बुद्धि के ऊपर डिपेंड है। मंद बुद्धि को क्या करना है? मंद बुद्धि हेतु यथोक्त अनुगमनम एव श्रेया, जो बताया है वैसा का वैसा किया तो भी उसको श्रेय मिलेगा मंद बुद्धि को, क्योंकि यथोक्तम ही मार्गम अनुगच्छन, जो बताया है उसके मार्ग पे जाके भिषक संसाधयति कार्यम, भिषक कार्य सिद्ध करता है, रुग्ण को ठीक करता है, यश प्राप्त करता है, स्वास्थ्य प्राप्त करता है। अति अनति महत्वाद्वा विनिपातयति अतिरस्वत्वात् उदाहरणस्य इति, जो उदाहरण मात्र के रस्वता बताया है उसका विस्तार करके, और जो विस्तार बताया है उसका संक्षेप करके आप जो मार्ग बताया है उस मार्ग पे चलोगे तो आपको यश जरूर मिलेगा। अब आगे 150 नंबर का सूत्र, अतः परम अनुवासन द्रव्याणि अनुव्याख्यास्यामः। अब अनुवासन स्कंद बता रहे हैं। अनुवासनम तो स्नेहम एव, अनुवासन मतलब स्नेह, स्नेहस्तु द्विविधा, स्नेह दो प्रकार का होता है, स्थावरात्मक जंगमात्मक, स्थावरात्मक स्नेह और जंगमात्मक स्नेह। तत्र स्थावरात्मका स्नेह तैलम अतैलम च। स्थावरात्मक स्नेह कौन है? एक तो तैल वर्ग है और अतैल वर्ग है। तैल और अतैल का नाम है, तैल मतलब तिलोद्भवम तैलम, तिल से जो स्नेह मिलता है उसको तैल कहते हैं, और बाकी के जो द्रव वनस्पतियां हैं उनसे जो स्नेह मिलेगा उसको अतैल कहते हैं। किंतु आगे कहते हैं तद्वयम तैलम एव कृत्वा उपदीक्षामः सर्श सर्वतः तैल प्रधान, किंतु हम सभी वनस्पतियों से मिलने वाले स्नेह को तैल ही कहते हैं। तैल का वास्तविक अर्थ क्या है? तिलोद्भवम तैलम, तिल से, तिल नामक वनस्पति से जो मिलेगा उसको तैल कहेंगे। तो पर कुसुम से जो स्नेह मिलेगा, भल्लातक से जो स्नेह मिलेगा उसको क्या कहेंगे हम? अतैल कहेंगे। किंतु व्यवहार में, ग्रंथ में हम सभी वनस्पतियों से मिलने वाले स्नेह को तैल ही कहते हैं। ये अतिदेश किया है।
जंगमकात्मसु, जंगम कौन है? तो वसा, मज्जा और सर्पी। वसा, मज्जा और सर्पी, ये तीन जांगम स्नेह है। तेषाम, ऐसे चार स्नेह में तैल, वसा, मज्जा, सर्पीशाम यथा पूर्वम श्रेष्ठम वात श्लेष्म विकारेषु अनुवासनीयेषु। अगर आपको वात श्लेष्म विकार में अनुवासन देना है तो आपको यथा पूर्व श्रेष्ठ कौन है? सबसे श्रेष्ठ तैल है, फिर उसके उसके कनिष्ठ वसा है, उसका कनिष्ठ मज्जा है, उसका कनिष्ठ सर्पी है। यथा उत्तरम तु पित्त विकारेषु अनुवासनीयेषु। आपको पित्त विकार में अनुवासन देना है तो तैल, वसा, मज्जा, सर्पी ये यथोत्तर श्रेष्ठ है, मतलब सबसे श्रेष्ठ सर्पी है। सर्व एव वा सर्व विकारेषु अपि योगम उपयान्ति संस्कार विधि विशेषात इति। अगर आपको सभी विकारों में सभी स्नेह आप उपयोग में कर सकते हो संस्कार और विधि के विशेष से, संस्कार भेद से और विधि भेद से, आप सभी विकारों में सभी स्नेहों का उपयोग आपकी बुद्धि के अनुसार कर सकते हो। अब इसके आगे आखिरी विषय चल रहा है, शिरोविरेचन द्रव्य। शिरोविरेचन द्रव्याणि, अब ये विशेष वर्णन है। पुनः अपामार्ग पिप्पली मरीच विडंग शिग्रु शिरीष तुम्बरु पिलु अजाजी अजमोदा वार्ताकी पृथ्विका एला हरेणुका इनके फल। सुमुख सुरस कुठेरक गंडीर कालमालक पर्णास क्षवक फणिंजक हरिद्रा शृंगवेर मूलक लशुण तरकारी सरशप इनके पत्र। अर्क अलर्क कुष्ठ नागदंती वचा अपामार्ग श्वेता ज्योतिष्मती गवाक्षी गंडीर पुष्यवाक पुष्पी पुष्प वृश्चिकाली वयस्था अतिविषा इनके सभी के मूल। हरिद्रा श्रृंगवेर मूलक लशुण इनके कंद। लोध्र मदन सप्तपर्ण निम्बार्क इनके सभी के पुष्प। देवदारु अगुरु सरल शल्लकी जिंगिनी असन हिंगुन इनके निर्यास। तेजोवती वरांग इंगुदी शोभांजन बृहति कंटकारिका त्वचा इनकी इन सभी की त्वचा। अब यहां पे आगे चकार बताया, मतलब देखिए हरिद्रा श्रृंगवेर मूलक लशुण कंदाहा च, मतलब हरिद्रा का कंद यहाँ पे बताया है, पर आप हरिद्रा के पत्र बाकी पुष्प वनस्पति ये भी आप ले सकते हो। अपामार्ग पिप्पली मरीच विडंग श्रृंग शिग्रु शिरीष इनके फल बताए, पर आप अपामार्ग वगैरह के बाकी के पंचांग भी उपयोग में ला सकते हो। प्रायः उनके उस उस अंग का वर्णन किया है। इति शिरोविरेचनम सप्तविधम, सप्तविध प्रकार से है। फल पत्र मूल कंद पुष्प निर्यास त्वक आश्रय भेदात। आश्रय का अर्थ योनि है, मतलब जिसके अंग से उत्पन्न है उसके सात प्रकार से शिरोविरेचन गण ये सात प्रकार से वर्णन किया है।
लवण कटु तिक्त कषायाणि च इंद्रिय उपशमनानि उपशयानि तथा अपराणि अनुक्तानि अपि द्रव्याणि यथा योग विहितानि शिरोविरेचनार्थम उपदिश्यन्तम इति। शिरोविरेचन द्रव्य कौन है, इनके क्राइटेरिया बताए हैं। पहला क्राइटेरिया है जो लवण, कटु, तिक्त और कषाय रस का है, इसमें मधुर और अम्ल रस नहीं है, मतलब मधुर और अम्ल रस के द्रव्य ये शिरोविरेचन करने के लिए योग्य नहीं है। सिर्फ लवण, कटु, तिक्त और कषाय इस रस के द्रव्य शिरोविरेचन के लिए योग्य है। और दूसरा क्राइटेरिया है इंद्रिय उपशयानी, जो इंद्रियों का उपशय करते हैं, इंद्रिय शमन करते हैं, इंद्रियों को प्राकृत अवस्था में रखते हैं, इंद्रियों के ऊपर कार्य करते हैं, वो द्रव्य, वो सभी द्रव्य शिरोविरेचन करने के लिए यौगिक है। जो इंद्रियों का उपघात करते हैं, जो जो द्रव्य इंद्रियों का उपघात करते हैं, इंद्रियों में विकृति उत्पन्न करते हैं, वो सभी द्रव्य शिरोविरेचन करने के लिए यौगिक नहीं है। ऐसे लवण कटुतिक्त कषाय और इंद्रिय उपशय ऐसे द्रव्य, ऐसे यहाँ पे कुछ बताए, ऐसे अन्य भी अनुक्तानि अपि, जो अनुक्त भी यहाँ हो सकते हैं, जो यहाँ पे वर्णन नहीं किए हैं। मतलब चरक कभी ऐसा नहीं कहते कि मैं पूरा का पूरा वर्णन कर रहा हूं, हम बता रहे कुछ अनुक्त और हो सकते हैं। मतलब उनको ये पता था कि AYURVEDस्य नास्ति पारम, इसी अध्याय में श्लोक है कि AYURVEDA का पार मिलना अशक्य है। इसलिए जो व्यक्ति कहता है कि मुझे समुचित AYURVEDA समझ में आया, उसको कुछ भी समझा नहीं है। ये हमको समझना है। जो व्यक्ति ऐसे अहंकार से करता है कि मैं ही हूं आयुर्वेदाचार्य, मैं ही सबसे बड़ा हूं, मैं ही ये हूं, मैं ही क्या राजवैद्य हूं, उनको कुछ समझा नहीं है। जिसको अहंकार आया उसको AYURVEDA समझा नहीं। इसलिए ये गण संक्षेप में, अगर संक्षेप में इतना वर्णन कितना होगा, हमारी बुद्धि को कितना बड़ा खाद्य है, हमारे ये हमारा कार्य है, हमने करना चाहिए। ये शिरोविरेचन के कल्प है। अब इसमें चक्रपाणि ऐसा कहते हैं टीका में कि इंद्रिय उपशयानि इति यानि लवणानि या इंद्रिय उपघातानि तानि एव शिरोविरेचन योज्यानि तथा अपराणि मधुर अम्ल कषायाणि अपि यानी शिरोविरेचन यौगिक। मधुर अम्ल रस के भी जो द्रव्य शिरो इंद्रिय उपकारक है उनको भी आप शिरोविरेचन में ले सकते हो। ये टीकाकारों का है। अब आगे अध्याय की प्रशस्ति कर रहे हैं, मतलब अध्याय पूरा हुआ अभी हमारा, अब इस अध्याय के प्रशस्ति वर्णन कर रहे हैं।
और उसका उपसंहार कर रहे हैं। लक्षण आचार शिष्याणाम, कौन से कौन से विषय आए हैं, परीक्षा कारणम च यत्, लक्षण मतलब शास्त्र, शास्त्र परीक्षा, आचार्य परीक्षा, शिष्य परीक्षा, और उनके कारण बताए, क्यों करनी है वो बताए। अध्याय अध्यापन विधि, संभाषा विधि, अध्ययन विधि, अध्यापन विधि और संभाषा विधि। उसके बाद षड्भिः ऊनानी पंचाशद्वा वाद मार्ग पदानी। षड्भिः मतलब छह, ऊनानी मतलब कम और पंचाशत मतलब पचास, मतलब पचास को छह कम मतलब फोर्टी फोर, ऐसे वाद मार्ग पद। ये संस्कृत में संख्या लिखने की पद्धति है। षड्भि ऊनानी पंचाशत मतलब पचास को छह कम मतलब फोर्टी फोर। पदानी दशच अन्यानि कारणादीनि तत्वतः, दशविध परीक्षा कारणादीनि दशविध परीक्षा, उसमें दशविध परीक्षा भाव देश परीक्षा के अंतर्गत आते हैं। संप्रश्न च परीक्षा देहे नवको वमनादिषु, वमनादि कर्मों से निगडित ऐसे नव नौ प्रश्न भिषग्जितीय रोगाणाम विमाने संप्रकाशितम, ऐसे भिषग्जितीय नाम का रोगाणाम भिषग्जितीय नाम का जो विमान अध्याय है इसमें सभी विषय विस्तार से हमने वर्णन किए। अब आगे एक बहुत सुंदर वर्णन करते हैं, सूत्र वन फोर्टी, वन फिफ्टी फाइव और वन फिफ्टी सिक्स में अध्याय प्रशस्ति कर रहे हैं। बहुविधम इदम उक्तम अर्थजातम, अनेक विध प्रकार से अनेक विषयों का यहाँ पे वर्णन हुआ। बहुविध वाक्य विचित्रम अर्थकांतम, अनेक विध प्रकार के विविध प्रकार के वाक्य जिसमें बहुविध प्रकार के अर्थ है, अर्थयुक्त ऐसे वाक्यों की योजना इस अध्याय में की। बहुविध शुभ शब्द संधि युक्तम, अनेक प्रकार के शुभ मतलब जिनका सिर्फ उच्चारण करने से हमें शुभ प्राप्ति होता है, मतलब अगर ये अध्याय सिर्फ आप पठन करोगे तो आपको सभी शुभ की प्राप्ति होगी। ये आठवां अध्याय का विशेष वर्णन कर रहे हैं कि विशेषता आठवां अध्याय सिर्फ आप पढ़ोगे तो आपको सभी मंगलता प्राप्त होगी। ऐसे शुभ शब्द और शुभ शब्दों के संधि जिसमें वर्णन किए हैं, एक भी शब्द अशुभ कारक इस अध्याय में नहीं है। इत इमाम ने आगे है बहुविध वाद सुदनम निसुदनम परेशाम, बाकी सबों के जो सारे मत है इनका खंडन इस अध्याय में किया गया है। इमाम मतिम बहुविध हेतु संश्रया, इतने सारे बहुविध हेतुओं से जो मति प्राप्त होती है, विजज्ञव्यान परमतवाद सुदनिम, जो मति दूसरों के वाद का नष्ट करने के लिए जो समझ लेता है, इस अध्याय का समुचित अध्ययन करके अध्याय के विषय समुचित समझ लेता है, वो न सज्जते परवचन अवमर्दनैः न शक्यते परवचनैः मर्दितुम, वो दूसरों के द्वारा कभी भी पराजित हो नहीं सकता और दो, दो अपने वचन से दूसरों को पराजित कर सकता है, दोनों उसको प्राप्त होते हैं। मतलब अगर ये अध्याय अच्छे से पढ़ा, सभी विषय नीट ठीक तरह से समझे, वाद मार्ग समझे, अध्ययन अध्यापन विधि समझा, सभी के परीक्षा समझी, दशविध परीक्षा, दशविध परीक्षा भाव, और ये जो सारे स्कंद गण बताए हैं, ये अगर अच्छे से हमने समझे, जिसमें बहुविध अर्थ जात है, बहुविध अर्थ कांत है, शुभ शब्द है, शुभ शब्दों के संधि है, बहुविध हेतु संश्रय से बहुविध प्रकार की मति निर्माण हुई है, ऐसे किया अगर हमने तो हम कभी भी किसी को भी वाद में उसको पराजित कर सकते हैं और दूसरों के द्वारा हमें कभी पराजय प्राप्त नहीं हो सकता। ये अध्याय की प्रशस्ति, इसलिए अध्याय का पठन करना अत्यंत आवश्यक है। और आगे कहते हैं, अभी पूरे स्थान की प्रशस्ति कह रहे हैं। अब स्थान समाप्त हो रहा है तो यह स्थान की प्रशस्ति है। दोषादीनाम तु भावानाम सर्वेषाम एव हेतुमत मानात सम्यक विमानानि निरुक्तानि विभागशः। दोषादि का, दोषादि जो भाव है, दोष, धातु, विकार, अग्नि, प्रकृति, अध्याय अध्ययन विधि, मतलब जो जो सारे विमान स्थान में विषय आ गए, स्रोतस आ गया, त्रिविध बुद्धि विशेष आ गया, जनपदोध्वंस आ गया, काल अकाल मृत्यु आ गई, मात्रा का वर्णन आ गया, आहार विधि विधान आ गया, आहार विधि विशेषायतन आ गए, रस प्रभाव आ गया, द्रव्य प्रभाव आ गया, विकार प्रभाव आ गया, कृमि का वर्णन आ गया, व्याधित रूपियों का वर्णन आ गया, अग्नि का वर्णन आ गया, प्रकृति का वर्णन आ गया, स्वतंत्र परतंत्रत्व का वर्णन आ गया, आठवें अध्याय में समुचित वाद मार्गों का, परीक्षाओं का वर्णन आ गया। इतने सारे वर्णन जो भाव है, इनका हेतुमत अगर अध्ययन करते हैं, हेतुमत की टीका है उपपत्तिम यथा भवती, उपपत्ति के द्वारा वर्णन अगर हम अध्ययन करते हैं तो इनके हे, मतलब ये क्यों करना है ये भी बताया है, हेतुमत वर्णन किया है, ऐसा ही नहीं बताया है, वो क्यों वर्णन किया है, उसका उपयोग क्या है वो भी जिसमें बताया है। ऐसा मानात उनका विशेष ज्ञान सम्यक विमानानि निरुक्तानि, इस विमान स्थान में सम्यक पद्धति से निरुक्त में, निरुक्तता मतलब विस्तार से, विभागशः विभाग करते करते हुए ये सभी विमान स्थान में ये विस्तार से वर्णन किया है। इति अग्निवेश कृत तंत्रे चरक प्रतिसंस्कृते विमान स्थाने रोगभिषग्जितीयम् नाम विमानम नाम अष्टमो अध्यायः। अग्निवेश कृत तंत्रे चरक प्रतिसंस्कृते अनेन विधिना स्थानम विमानानाम समर्थितम। इस प्रकार से हमारा समुचित विमान स्थान आज खत्म हुआ। पूरे आठ दिन, मतलब सात दिन तो सिर्फ आठवें अध्याय को लगे और छह दिन में, सात दिन में बाकी के सात, जैसे चौदह दिन में हमने विमान स्थान के आठ अध्याय पूरे किए। ये सभी फेसबुक पे अवेलेबल है और सभी यूट्यूब पर भी, nirogstreet के चैनल पर भी और मेरे चैनल पर भी आपको ये सभी वीडियो बाद में भी अवेलेबल रहेंगे। अब मेरा प्रयास है कि कल से ये हमारा अध्ययन पद्धति है ये खंडित न करते हुए, क्योंकि कल भी, कल से भी लॉकडाउन है, हमें और तीन मई तक लॉकडाउन में रहना है, तो मेरा, मेरी ये इच्छा है कि कल से हम इंद्रिय स्थान का अध्ययन शुरू करेंगे, क्योंकि इंद्रिय स्थान ये प्रायः दुर्लक्षित हुआ स्थान है।
और इसलिए मेरी ये इच्छा है कि इंद्रिय स्थान का व्याख्यान हम, हम यहां कल से करेंगे। एक दिन में दो दो अध्याय हो सकते हैं, मतलब दो अध्याय छोटे छोटे अध्याय है। जहां पे अध्याय बड़ा होगा वो अध्याय एक दिन में एक अध्याय होगा, पर प्रायः एक दिन में दो अध्याय हो सकते हैं। और मेरी इच्छा है कि एक अध्याय का एक वीडियो बनाएंगे, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर समझो पहला अध्याय खत्म हुआ तो मैं वीडियो फिनिश कर दूंगा और फिर से दूसरा वीडियो शुरू करके दूसरा अध्याय कंटिन्यू करूंगा। वो एक घंटे में, जैसे आज हम एक एक घंटे में अध्याय पूरा करते हैं, वैसे एक घंटे में दो दो अध्याय पूरे हो सकते हैं। तो हम कल से सुबह ग्यारह बजे से कल दो अध्याय होंगे। पहला वीडियो प्रथम अध्याय का होगा और दूसरा वीडियो दूसरा अध्याय का होगा। इस प्रकार इस प्रकार से हम इंद्रिय स्थान का पूरे अगले दिन में अध्ययन करेंगे। और अगर आगे लॉकडाउन बढ़ा या फिर समय मिला तो मेरी इच्छा है कि रोज पांच तंत्र युक्तियां ऐसे करते हुए या चार तंत्र युक्तियां ऐसे करते हुए सारे तंत्र तंत्र युक्तियों का अध्ययन हम इस अध्याय में करेंगे। शारीर स्थान ये बहुत बड़ा है, विस्तार से है, एक एक अध्याय के लिए दस दस दिन लगते हैं, इसलिए शारीर स्थान अगर करने बैठेंगे तो वो पूरा नहीं होगा। इंद्रिय स्थान पूरा का पूरा हो सकता है, इसलिए पहले इंद्रिय स्थान लेंगे और अगर समय मिला आगे तो बाकी के स्थान भी लेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। कल से आज विमान स्थान पूरा हुआ, अब कल से हम इंद्रिय स्थान का व्याख्यान शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।